hello students, आज हम लोग आगे के न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करेंगे और आज हम लोग कोशिश भी करेंगे कि इस चैप्टर के सारे के सारे न्यूमेरिकल्स कंप्लीट हो जाएं। तो टोटल इस वीडियो में अराउंड 14 न्यूमेरिकल्स रहेंगे। 2.11 से चालू कर रहे हैं हम लोग और 2.24 तक ये न्यूमेरिकल्स आपके जाएंगे टोटल। तो ये वीडियो लेंदी होने वाला है थोड़ा सा, पर आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि पूरे वीडियोस को देखने की ज़रूरत नहीं है ऐसा। आ, जो भी आपको क्वेश्चन आपको करना है, जो क्वेश्चन आपको समझ में नहीं आ रहा है, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में टाइम टैग दिया हुआ है, उसमें क्लिक करके आप किसी भी क्वेश्चन पे डायरेक्टली जंप करके उस वीडियो को, उसके जो क्वेश्चंस को जो सोल्यूशन उसको देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं फिर पहले क्वेश्चन पे। सबसे पहला क्वेश्चन हमारा दिया गया है 2.11 का। The length, breadth and thickness of a rectangular sheet of metal are 4.234 meter, 1.005 meter and 2.01 centimeter respectively. तो क्लियरली दिख रहा है कि एक रेक्टेंगुलर सीट है जो कि लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट दिया गया है। अब ये रेक्टेंगुलर सीट तो है, पर ये रेक्टेंगल का फॉर्मूला यहाँ नहीं लगेगा क्योंकि रेक्टेंगल में तो लेंथ और ब्रेड्थ होता है और थिकनेस भी अगर दे दिया है तो ये जो रेक्टेंगुलर सीट है ये एक क्यूबाइड के जैसे वर्क करेगा। ठीक है, इसको आप लोग नाइन्थ और टेंथ दोनों में पढ़े भी हैं इसको मैथ्स में। तो क्यूबाइड का हमको फॉर्मूला लगाना है यहाँ पास में। अब कौन सा क्यूबाइड का लगाना है, तो पूछा है give the area and volume of the sheet to correct significant figure. तो हमको एरिया भी निकालना है क्यूबाइड का और वॉल्यूम भी निकालना है क्यूबाइड का, साथ ही उसके significant figure को करेक्ट भी करना है। मतलब जो भी उसका significant figure आएगा, मतलब कि हमको significant figure के फॉर्म में उसको करेक्ट करना है। अभी आप देखिएगा कि उसको कैसे करेक्ट करते हैं हम लोग। ठीक है, तो देखिए यहाँ पास में ये वैल्यू मीटर में दी गई है, ये भी मीटर में दिया गया है और ये सेंटीमीटर में दिया गया है। तो सबसे पहले आप गिवन वैल्यूज लिख लीजिए यहाँ पास में। तो गिवन वैल्यूज में लेंथ, ब्रेड्थ, हाइट है, तो हमारा जो लेंथ है वो कितना दिया गया है 4.234 मीटर। फिर इसका हमारा जो ब्रेड्थ दिया गया है यहाँ पास में वो दिया गया है 1.005 मीटर, और तीसरा दिया गया है हमारे पास में थिकनेस, जिसको हम हाइट के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, तो हाइट हमारा है 2.01 सेंटीमीटर। ये मीटर के फॉर्म में नहीं है तो इसे हमें मीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो इसमें मीटर में कन्वर्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसको डिवाइड बाई 100 से आप कर दीजिए, क्योंकि छोटे से बड़े में unit में जाता है तो डिवाइड किया जाता है। तो डिवाइड बाई 100 अगर करते हैं इसको तो ये आएगा 0.0201 मीटर। देखिए तीनों मीटर में कन्वर्ट हो चुका है। अब हमको सिर्फ फॉर्मूला याद होना चाहिए। अगर आपने मैथ्स अच्छे से पढ़ा है नाइन्थ और टेंथ का तो आपको ये फॉर्मूला जरूर याद होगा, नहीं भी याद हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं तो हूँ ही। तो सबसे पहले एरिया का फॉर्मूला लगाते हैं यहाँ पास में। ठीक है, तो एरिया का फॉर्मूला क्या है, two L B B H, H मतलब थिकनेस है, ठीक है, और बी एल, तीनों के हाइट को प्लस किया जाता है। देखिए एल बी, बी एच और बी एल सभी दो दो के फॉर्म में होते हैं। ये कैसा होता है देखिए, इस टाइप से होता है हमारा क्यूबाइड। तो क्यूबाइड के देखिए ये दो हिस्से हो गए, ये दो हिस्से हो गए, और ये रेक्टेंगल शेप में आपको दिख रहा है। तो क्यूबाइड एक्चुअल में इस शेप में चला जाता है ये देखिए। तो तीसरा हिस्सा जो आपको मिलेगा, ये हिस्सा हो गया, ये हिस्सा हो गया, और एक ये वाला जो हिस्सा है, ये वाला हिस्सा हो गया। देखिए टोटल तीन हिस्से हो गए हैं। तो सबके दो दो फॉर्म है, इसलिए टू है, टू एल बी होगा, टू बी एच होगा, टू बी एल होगा, ठीक है। इसको नहीं मालूम था, आई होप आप, आपको समझ में आ गया होगा। बस अब वैल्यूज को पुट करिए और हमारा आंसर निकल के आ जाएगा। तो देखिए कितना निकल के आता है हमारा वैल्यू, टू एल हमारा हो गया four point two three four into B हो गया हमारा one point zero zero five plus, इसको ब्रैकेट लगा लीजिएगा, ठीक है। फिर उसके बाद आएगा हमारा बी, तो आएगा one point zero zero five और हमारा एच आएगा zero point zero two zero one, ठीक है, प्लस फिर अगला आएगा हमारा बी, तो बी आएगा वन पॉइंट, बी हो गया, फिर इसका बाद आएगा बी एल आएगा, ठीक है। तो बी एल या फिर एल बी कर सकते हैं आप इसको, सॉरी कुछ तो गड़बड़ लिख दिया मैंने क्या, आहा sorry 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 sorry, L B B H और ये होगा दो जगह, दो जगह एल आ गया, दो जगह बी आ गया, बी तीसरा हो गया, तो ये एल एच है, माय मिस्टेक, ठीक है, या एच एल लिख सकते हैं इसको। तो एच हो गया हमारा यहाँ पास में zero point zero two zero one, ठीक है, और इंटू करेंगे तो आएगा एल हमारा, तो ये आएगा four point two three four, ठीक है, ठीक है। तो कभी आपको ऐसा लगे तो करेक्शन आप खुद से कर सकते हैं। कभी कभार क्या होता है कि हम बुक्स में कुछ फार्मूले को रटे हुए रहते हैं और उसमें गड़बड़ा जाता है, तो ऐसा बोल सकते हैं कि मुझे भी ऐसे रटाया हुआ था हल्का सा, पर आई होप आप मेरे कंसेप्ट मालूम है, तो मैंने इसको क्रॉस चेक किया और हमारा फार्मूला भी करेक्ट हो गया, ठीक है। तो चलिए इसको आगे देखते हैं हम। तो इसको सॉल्व करते हैं जब हम लोग, तो हमारा जो वैल्यू आएगा मल्टीप्लिकेशन का, वो कितना वैल्यू आएगा, तो ये वैल्यू आएगा आपका, इसको मैंने पहले सॉल्व करके रखा है, इसका पीडीएफ नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। तो मैं टाइम को सेव करते हुए इसके पहले से ही मैंने सॉल्व करके इसको रखा हूँ। तो two point, sorry, four point two five five one seven हमारी वैल्यू आ रही है, इसका मल्टीप्लिकेशन की वैल्यू आ रही है हमारी zero point zero two zero two zero zero five. मैंने आपको मल्टीप्लिकेशन या प्लस माइनस सिखाने नहीं आया हूँ, यहाँ पास में आपको numerical सॉल्व करवाने आया हूँ। इसमें बेसिक कंसेप्ट था कि significant figure को इसमें कैसे करेक्ट किया जाए, क्योंकि ये फॉर्मूला अगर आपको याद है तो आप इसको आराम से बना भी सकते हैं, ठीक है। तो ये मेन इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है, मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है कि significant figure को यहाँ पास में कैसे करेक्ट किया जाए, मेन चीज़ यहाँ पास में ये है। तो जब आप इसको सॉल्व कर प्लस करेंगे तो आपकी वैल्यू आएगी four point three six zero four seven three nine. ये मीटर स्क्वायर में रहेगा, सबके सब मीटर में है। तो जब इसको सॉल्व करेंगे तो आपका वैल्यू आएगा eight point seven two zero nine four seven eight metre square, ठीक है। अब इतनी बड़ी वैल्यू दी गई है और यहाँ पास में बोल दिया है करेक्ट significant figure, तो कैसे करेक्ट किया जाए इसको? तो करेक्शन का सिंपल सा तरीका है, आप देखिए इसकी वैल्यूज को, लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट को। तो लेंथ, ब्रेड्थ, हाइट आप जब देखेंगे तो इसमें से देखिए ये वाली वैल्यूज का, इसका significant figure है फोर, इसका significant figure है फोर और इसका significant figure है थ्री। तो सबसे मिनिमम वाला जो significant figure होता है उस वैल्यू को हमको यहाँ लिखना रहता है। तो देखिए इसको round off भी करना है, देखिए ये इसको round off करेंगे एट को तो ये सेवन है तो ये एट हो जाएगा, ठीक है, ये खत्म। फिर एट है तो एट को फोर करेंगे तो ये फाइव हो जाएगा, फाइव को ये टेन कर लेंगे या फिर छोड़ भी फोर है फाइव है टेन हो जाएगा। और इसको जब इसमें करेंगे तो वन होगा, तो ये किसी भी हालत में इसको एक्सटेंड नहीं करेगा और हमको significant figure यहाँ तक चाहिए सिर्फ तीन तक। तो इसका एक्चुअल आंसर आएगा eight point seven two metre square. Okay है, बहुत ही सिंपल सा था। मेन चीज था कि इसके significant figure को कैसे करेक्ट किया जाए। तो जो हमारे पास में वैल्यूज दी गई रहती है उसका मिनिमम वाला, सबसे कम वाला जो significant figure होता है उसी बेसिस पे हमको आंसर को भी यहाँ पास में लेके आना रहता है। ओके है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इसका वॉल्यूम। वॉल्यूम भी बहुत ही सिंपल सा है, इसका यहाँ पास में निकाल सकता हूँ मैं इसको चाहूँ तो, मेरे पास में जगह भी है यहाँ पास में, ठीक है। तो देखते हैं इसको मैं थोड़ा सा क्लियर कर लेता हूँ यहाँ पास में एरिया को और यही पास में वॉल्यूम को बना लेता हूँ, ठीक है। तो वॉल्यूम का फॉर्मूला तो और ज़्यादा इजी रहता है। तो ये होता है लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट। ओके है, ठीक है। तो हमारी जो वैल्यूज़ है वो क्या क्या दी गई हैं, तो हमारी जो वैल्यूज़ हैं वो दी गई है four point two three four, दूसरा वैल्यू दिया गया है one point zero zero five और तीसरा वैल्यू दिया गया है यहाँ पास में जीरो, Zero point zero two zero one, okay है, ठीक है। और इसका मल्टीप्लिकेशन आएगा हमारे पास में zero point zero eight five five two eight nine metre cube, ठीक है। अब इसका significant figure थ्री तक हमको लेके जाना है। देखिए तो ये ए, नाइन है तो ये इसको एट, एट को नाइन कर देगा, ये कैंसिल होगा तो ये नाइन और नाइन इसको थ्री कर देगा, तो ये थ्री वाला जब आगे बढ़ेगा तो फाइव से ऊपर होना चाहिए, ठीक है। significant figure का अगर आपको नहीं मालूम है कैसे करेक्ट किया जाता है और round off करना, तो ऊपर दिए गए आई बटन पे या फिर मैं वीडियो पे, मेरे इस चैप्टर के वीडियो पे आप देख सकते हैं कि कैसे इसको करेक्ट किया जाता है, ठीक है। तो देखिए इस वैल्यू को तो लेना नहीं है, तो ये थ्री significant figure यहाँ तक आता है, तो हमारा जो आंसर रहेगा वो आएगा zero point zero eight five five metre cube. तो इसका significant figure कितना है, थ्री, इसका भी significant figure कितना है, थ्री, ठीक है। तो I hope आपको ये क्वेश्चन अब अच्छे से समझ में आ गया होगा और इसके significant figure को करेक्ट कैसे किया जाता है ये भी अब अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ओके, तो हमारा सेकंड क्वेश्चन है देखिए 2.12। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, इसमें भी बस हमको significant figure का थोड़ा सा ध्यान देना है, बाकी प्लस माइनस ही है, जो कि आपके बहुत ही आप इजी से सॉल्व कर सकते हैं इसको। तो क्वेश्चन में दिया गया है the mass of the box measured by grocer balance is 2.30 KG, ठीक है। तो इसका टोटल significant figure आपका कितना निकल के आ जाएगा, इसका थ्री significant figure निकल के आ जाएगा इसका 2.30 केजी है, ठीक है। पर जनरली इसको टू ही लेते हैं, ये पॉइंट के बाद में देखिए इसकी जो वैल्यू है थ्री जीरो लीजिए या थ्री लीजिए, इसमें ज़्यादा फर्क नहीं आता है, नॉर्मली इसको 2.3 तक ही लिया जाता है, ठीक है, ठीक है। तो the two gold pieces of masses 20.15 gram and 20.17 gram are added to the box. हमने क्या किया, दो गोल्ड पीसेस को ऐड कर दिया। क्वेश्चन पूछ रहा है the total mass of the box, पहला कि पूरे बॉक्स का मास कितना है, दूसरा the difference in the masses of the piece to correct significant figure. Second पूछा है कि सेकंड, जो दो हमारे जो बॉक्सेस को ऐड किया गया था, जो गोल्ड पीसेस हैं, उसका जो मास का डिफरेंस है वो कितना आएगा, और साथ ही साथ उसका significant figure को करेक्ट भी करना है हमको, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल सा चीज है, चलिए सॉल्व करके देखते हैं इसको हम लोग। तो सबसे पहले गिवन वैल्यूज लिख लेते हैं यहाँ पास में। गिवन वैल्यूज लिखने का कारण ये होता है, कभी कभार देखिए ये ग्राम में दिया है, ये केजी में दिया गया है, तो इसके unit जो है वो करेक्ट नहीं है, हमको इसको कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा, मतलब सेम करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं मास ऑफ बॉक्स कितना है हमारा। मास ऑफ जो बॉक्स है वो आएगा आपका 2.3 केजी। दो significant figure में इसको हम करेक्ट करके रखते हैं क्योंकि इस जीरो का कोई मतलब नहीं निकलता। अगर वन होता तो थ्री significant figure में हम इसको ले लेते हैं, फिलहाल में हम इसको दो के ही फॉर्म में लेके चलेंगे, ठीक है। Two gold pieces of masses, तो दो गोल्ड पीसेस का जो मास है वो कितना कितना निकल के आ रहा है। फर्स्ट का निकल के आएगा गोल्ड पीस में ट्वेंटी पॉइंट वन फाइव ग्राम, और इसको के, आपका केजी में कन्वर्ट करना है तो कितना करना पड़ेगा, छोटे से बड़े में गए तो डिवाइड करना पड़ता है, तो वन के जी आपका थाउजेंड ग्राम के आसपास होता है, तो डिवाइड बाय थाउजेंड कर दीजिएगा। इसकी वैल्यू आएगी zero point zero two zero one five. देखिए दो पॉइंट इसका और एक जीरो इधर और चला गया, ठीक है। तो ये वैल्यू आपका आ गया केजी में। इसी तरीके से सेकंड वाला जो है ट्वेंटी पॉइंट वन सेवन ग्राम, तो ये आएगा आपका zero point zero two zero one seven K G. Okay है, ठीक है। टोटल मास निकाल लेते हैं चलिए, तो इसका आएगा टोटल मास, सब के सब केजी के फॉर्म में है तो हम इजीली इसको ऐड कर सकते हैं। Two point three plus zero point zero two zero one five plus zero point zero two zero one seven, तीनों का जब आप सम करेंगे तो आपकी वैल्यू निकल के आएगी two point three four zero three two K G, ठीक है। तो इसमें सबसे मिनिमम वाली वैल्यू ये है 2.3, जिसका two significant figure, two significant figure हम रखे हैं, तो इसके जो फाइनल आंसर उसका significant figure भी कितने में आएगा, 2 के, मतलब आएगा आंसर 2.3। बाकी इन सारी वैल्यूज को हमको हटा देना है यहाँ से, ठीक है, ठीक है। तो इसमें एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, आप ये मत सोचिएगा कि इसके सम तो हमने हटा ही दिया, जो भी हमने इसका सम किया उसको हटा दिया। एक्चुअल में हमको इसको करेक्ट वे में लेके जाना था, तो इसका significant figure 2 था इन सभी तीनों में से, इसीलिए हम इसको 2 के फॉर्म में ही इसको लेके चलेंगे, करेक्ट significant figure के फॉर्म में अगर इसको लेके चलते हैं तो, ठीक है, ठीक है। तो इसी तरीके से अगला क्वेश्चन इसी में करते हैं। तो जो है डिफरेंस, तो इसमें जो डिफरेंस वैल्यू आएगा वो कितना आएगा दोनों वैल्यूज का। तो एक वैल्यू अगर देखिए हम खाली इसको डिफरेंस करना है तो हमको अब केजी की जरूरत नहीं है, तो हम क्या करेंगे डायरेक्टली इसको माइनस कर सकते हैं। तो बड़े में से छोटे को माइनस कर दीजिए, तो वैल्यू आएगा twenty point one seven minus twenty point one five. इसको इसलिए चेंज करना पड़ा था कि ये इसको ऐड नहीं कर सकते थे डायरेक्ट, पर इसमें तो ये दोनों के दोनों सेम है तो इसको हमको चेंज करने की जरूरत ही नहीं है। तो देखिए 7 में से 5 के 2 आया, बाकी ये 0 आया, ये 0 और ये 0, तो सिंपली हमारा आंसर भी आ गया ग्राम के फॉर्म में, ठीक है।
तो इसमें हमको कुछ करेक्ट करने की जरूरत ही नहीं, क्योंकि इसका significant figure ऐसा होता है, देखिए इसमें कि अगर ज़्यादा हो significant figure तो कम किया जा सकता है, कम को ज़्यादा कैसे बढ़ाएंगे, ऐसा तो कर नहीं सकते हम लोग, ठीक है। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान देना है कि हायर से लोअर की तरफ आ सकते हैं, पर लोअर से हायर की तरफ हमको उसको नहीं ले जा सकते हैं significant figure में, क्योंकि round off करते हैं तो वैल्यूज को छोटा किया जाता है, ना कि बड़ा किया जाता है। इस चीज़ का भी आपको ध्यान देना है। शायद मेरे को लगा कि किसी ना किसी के मन में ये बात जरूर आ रहा होगा, इसलिए मैंने आपको ये बात बताई है, ठीक है। बाकी आपको मालूम है तो अच्छी बात है। चलिए अगला क्वेश्चन को करते हैं। ओके, तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, देखिए 2.13 बोल रहा है a physical quantity P is related to four observable values. तो कौन कौन सी है, A B C and D as follow. तो हमको एक इक्वेशन दे दिया यहाँ पास में, P equal to A cube B square by under root C and D, ठीक है। तो इस वैल्यूज को देखिए। अब उसके बाद बोल रहा है the percentage error of measurement, तो ये एक एरर वाला क्वेश्चन है आपका, ठीक है। तो एरर में बोला है कि A B C and D का परसेंटेज दे दिया एरर के फॉर्म में, तो 1%, 3%, 4%, 2% respectively. What is the percentage error in the quantity P. अब बाद में बोल रहा है कि पी का जो परसेंटेज एरर है वो कितना आएगा एरर वाला, और if the value of P calculated using the above relation turn out, और पी का जो वैल्यू है, देखिए जब क्वेश्चन को सॉल्व किया जाता है तो पी की वैल्यू अलग आती है और एरर अलग आता है। एरर को जनरली डेल पी के फॉर्म में लिखा जाता है, तो ये अपॉन के फॉर्म में भी है तो डेल पी बाई पी के फॉर्म में इसको लिखा जाता है। अगर आपको नहीं आता है तो मेरे एरर वाले वीडियोस को आप जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। तो इससे आपके थोड़े बहुत डाउट जो हैं दिमाग में वो भी क्लियर हो जाएंगे, और बाकी कुछ जो बचा बचा है हम लोग इसको क्वेश्चन में सॉल्व करके देख भी लेंगे, ठीक है, ठीक है। तो ये पी की वैल्यू इसने पहले से निकाल के रखी है 3.763, ठीक है। To what value should you round off the result, तो बोल रहा है कि इसको round off कितने तक में किया जाए, ये भी पूछ रहा है। तो अभी हमको पता चल जाएगा ये वैल्यू कि हमको इसको कितने तक में round off करके जाना है, ठीक है। तो P का जो वैल्यू है देखिए कितना निकल के आता है, A cube B square upon root आपका सिक्स सी है ना, तो इसको क्या लिखेंगे हम, सी के पावर वन बाई टू, और ये आएगा डी, ओके है। तो ए की वैल्यू दी गई है 1%, बी की वैल्यू दी गई है 3%, ठीक है, सी का वैल्यू दिया गया है 4% और डी का वैल्यू दिया गया है 2%। एक चीज का आपको याद रखिएगा, चाहे आप प्लस करिए, माइनस करिए, डिवाइड करिए या फिर मल्टीप्लाई करिए, कुछ भी करिए, आपके जो एरर्स हैं वो हमेशा ऐड ही होंगे। इस चीज का आपको ध्यान देना है, हमेशा ऐड होंगे, ठीक है, ठीक है। तो इस चीज का आपको हमेशा ध्यान देना है। तो परसेंटेज जो एरर मैं निकाल रहा हूं उसको मैं क्या करूंगा, ऐड करूंगा। तो इस इक्वेशन को देखिए, ए का क्यूब है तो 3 आपका नीचे आता है, इसको लिखने का पैटर्न समझिएगा। और ए के एरर को कैसे लिखूंगा, डेल ए अपॉन ए के फॉर्म में लिखूंगा। 3 आपका ये जो है नीचे आ जाएगा, ठीक है, प्लस 2 जो है आपका नीचे आ जाएगा, और बी को कैसे लिखूंगा, डेल बी अपॉन बी।
देखिए अपॉन में है तो ये ऊपर जाके माइनस के फॉर्म में नहीं निकलने वाला है, इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। क्योंकि देखिए आप सोच रहे होंगे कि मैं सी को ऊपर ले जाऊं तो ये माइनस वन बाई टू हो जाएगा, फिर माइनस वन बाई टू को बाहर निकाल लूँ, ऐसा नहीं करना है आपको। इसको डायरेक्टली आपको लिखना है यहाँ पास में वन बाई टू, पावर को नीचे लाइए और सी को लिखिए डेल सी अपॉन सी, इस चीज़ का आपको ध्यान दीजिएगा। डी के ऊपर में कुछ भी नहीं है तो ये सीधा डेल डी अपॉन डी रहेगा, ठीक है। और ये जो एरर है इसको डायरेक्टली इसने परसेंटेज के फॉर्म में पहले से ही दे दिया है, तो हमको इसमें कुछ भी करने की जरूरत नहीं है इस क्वेश्चन में। सीधा सीधा three into one percent, two into three, ठीक है, सब परसेंट के फॉर्म में आने वाला है, one by two into four, okay है, और ये निकल के आएगा आपका टू। तो देखिए कितना आता है आपका, ये आएगा थ्री, ये आएगा टू थ्री जस्ट सिक्स, और ये आपका कैंसिल हो जाएगा तो ये आएगा टू और ये आएगा टू, तो थ्री और सिक्स हो गया नाइन, नाइन और टेन इलेवन, ट्वेल्व और थर्टीन, तो ये आएगा आपका थर्टीन परसेंटेज, ओके है। पर हमको इसको significant figure वैल्यूज को करेक्ट करवाना है वैल्यूज को, तो परसेंटेज को हमको नॉर्मल फॉर्म में चेंज करना पड़ेगा वैल्यू के फॉर्म में। तो परसेंट को हटाने का तरीका होता है, इस परसेंट की जगह क्या लिखते हैं, थर्टीन बाई हंड्रेड, परसेंट की जगह डिवाइड बाई हंड्रेड कर देते हैं, इसका वैल्यू आएगा जीरो पॉइंट वन थ्री। तो इसका significant figure कितना तक जा रहा है, इसका significant figure दो वैल्यू टू डेसिमल तक जा रहा है, ठीक है। तो इसी तरीके से P का भी पूछा है, इसको round off करने का तरीका। तो देखिए P का वैल्यू हमको डायरेक्टली दे दिया है थ्री पॉइंट सेवन सिक्स थ्री, तो इसको round off अगर मैं करूंगा तो कितना डिजिट तक करूंगा, सिर्फ दो डिजिट तक, क्योंकि इसका एरर भी दो डिजिट तक ही जा रहा है। तो इसको देखिए round off किया तो थ्री को मैंने हटाया तो सिक्स का सिक्स ही रहने वाला है। जब मैं सिक्स को हटाऊंगा तो ये एट बन जाएगा, ठीक है, एक बढ़ा देगा, क्योंकि फाइव से ऊपर जाता है तो एक इंक्रीज कर देता है, वो भी इवन और ऑड के फॉर्म में देखना पड़ता है हमको कि इसके बाद वाला ये जो वैल्यू है ये इवन है कि ऑड है, ठीक है। जब वो कंडीशन तब आती है जब ये वैल्यू फाइव हो, ठीक है। तो ये फिलहाल में सिक्स है तो हमको इसमें देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये बनेगा थ्री पॉइंट एट आंसर हमारा। तो ये हो गया हमारा वैल्यू round off करने वाला तरीका जो है, ठीक है। बहुत ही सिंपल सा था एकदम, ठीक। चलिए इसी तरीके से अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ओके, तो ये हमारा है 2.14 क्वेश्चन, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, इसको हमको डायमेंशनली देखना है। देखिए किस टाइप से क्वेश्चन है हमारा। A book with many printing error containing four different formulas for the displacement y of a particle undergoing a certain periodic motion. तो हमारा एक बुक है जो प्रिंटिंग में काफ़ी सारे एरर कर दिया, क्योंकि उसके जो प्रिंटिंग जो मशीन होगा उसमें कुछ फॉर्मूलेस का एरर हुआ होगा। तो वही पूछ रहा है कि इसमें एरर कहाँ पास में, क्या डायमेंशनली ये करेक्ट है भी कि नहीं है जो फार्मूला हम यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। क्योंकि नॉर्मली जो हम प्रिंट करते हैं प्रिंटर से तो हम तो खाली बटन दबाए और प्रिंट हो गया, पर ऐसा होता नहीं है, उसमें एल्गोरिदम लिखा जाता है और उस चीज़ को वो फॉलो करते हुए कोई भी वैल्यूज़ को प्रिंट करता है, ठीक है। तो देखिए इसमें कुछ हमारे पास इक्वेशंस दिए गए हैं और इसमें ए जो दिया गया है मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट दिया गया है। मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट का मतलब है कि इसका जो डायमेंशन है वो एल होने वाला है क्योंकि डिस्प्लेसमेंट है। फिर यहाँ पास में कुछ v use हुआ है तो v को स्पीड ऑफ पार्टिकल दिया गया है, तो ये वेलोसिटी है आपका जिसको L T to the power minus one बोला जाता है डायमेंशन के फॉर्मूले में। और टी है टाइम पीरियड, तो टी टाइम पीरियड मतलब टी है ये, ठीक है। Rule out the wrong formulas on dimension ground, तो डायमेंशन के हिसाब से इसको चेक करना है। बहुत ही सिंपल तरीके से हम लोग इसको चेक करेंगे, ठीक है। मैं आपको इसमें तरीका बता रहा हूँ कि कैसे सॉल्व करना है, बाकी आप पीडीएफ नोट से जिस टाइप से आपको एग्जाम में लिखना है वो टोटली चीज़ मैं पीडीएफ नोट्स में आपको दे दूंगा। इसमें क्योंकि करूंगा तो वीडियो बहुत ज़्यादा लेंदी हो जाएगा, तो मैं आपको समझा रहा हूँ कि कैसे करना है। देखिए इसका एल एच एस जो है वो वाई है और वाई तो आपका डिस्प्लेसमेंट है, तो फर्स्ट वाले का लेफ्ट हैंड साइड जो होगा हमारा उसका जो डायमेंशन होगा वो खाली एल होगा। अब आते हैं आर एच एस की तरफ, ये एल एच एस वाला है, ठीक है। अब अगर आर एच एस को मैं देखूं तो मेरी वैल्यू दी गई है A sine two pi T by T, तो ए को मैं क्या लिख सकता हूं, एल लिख सकता हूं। साइन टू पाई टी जो है इसको क्या लिख सकता हूं मैं, कैपिटल टी डायमेंशन में, और ये तो कैपिटल टी है तो इसको भी कैपिटल टी के फॉर्म में लिख सकता हूँ। इसमें से ये टी और ये टी कैंसिल हो जाएगा तो ये वैल्यू डायमेंशन लेस हो जाएगा और खाली टू फाइव में चला जाएगा जो कि रेडियन के फॉर्म में चला जाता है। और इस पूरे वैल्यू डायमेंशन लेस हो गया तो ये खाली एल बचेगा। तो आर एच एस में भी सिर्फ और सिर्फ एल बचा, लेफ्ट में भी आपका एल एच एस में भी सिर्फ और सिर्फ एल था। तो ये जो वैल्यू आपको मिल रहा है या फिर ये बोलें जो इक्वेशन है ये एक करेक्ट इक्वेशन है, डायमेंशनली ये करेक्ट है, ठीक है। इसी तरीके से बी वाला देखिए, लेफ्ट हैंड साइड में भी इसमें एल है और आर एच एस में अगर देखा जाए तो इसका वैल्यू निकल के आता है A sine V of T. तो ए वैल्यू है L sine V of T मतलब आता है L T to the power minus one, ठीक है। वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, तो डिस्प्लेसमेंट ये है अपॉन टाइम में है तो T to the power minus one चला गया। डॉट ये टी को भी हम लोग टी लिखेंगे, जिसमें से ये और ये कैंसिल हो जाता है, ये सिर्फ एल बचता है। देखिए ये एक एल मिल गया हमको डायमेंशनल में और ये डायमेंशन लेस नहीं है तो ये साइन का वैल्यू निकालने में हमको प्रॉब्लम जाएगा क्योंकि इसको रेडियन में कन्वर्ट करना पड़ेगा हमको, ठीक है। तो ये एक एल और ये भी एक एल, दो एल हो गया यहाँ पास में, तो ये डायमेंशनली करेक्ट नहीं है, दो एल आ जा रहा है यहाँ पास में, ठीक है, क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों के दोनों सेम होने चाहिए। तो डायमेंशनली ये क्या है, रॉन्ग है, ठीक है। उसके बाद सी वाला देखते हैं। सी वाले में भी क्या करना है, लेफ्ट हैंड में तो एल ही है तो सीधा सीधा हम राइट में चलते हैं। तो राइट में ए बाई टी दिया गया है, मतलब एल बाई टी है, और ये क्या दिया गया है, sine of T by A, मतलब कि टी बाई एल। तो क्लियरली दिख रहा है कि ये भी एल नहीं बनने वाला है, ठीक है। पहला तो ये डायमेंशन लेस नहीं है और दूसरा कि ये एल बाई टी है, तो ये कभी भी लेफ्ट हैंड साइड के बराबर नहीं होगा। तो इसका भी डायमेंशनली ये क्या है, रॉन्ग है, ठीक है। इसी तरीके से डी वाला देखते हैं, तो ये तो एल है, इसको देखते हैं, तो ये ए बाई रूट टू, तो ए बाई रूट टू मतलब एल, ठीक है। numerical वैल्यूज की कोई मतलब यहाँ पास में देखा नहीं जाता है क्योंकि हमको सिर्फ और सिर्फ डायमेंशन से लेना देना होता है यहाँ पास में, तो रूट टू का यहाँ पास में ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है, ठीक है। तो sine two pi T by T, तो ये आएगा टू पाई स्मॉल टी का डायमेंशन होगा टी और इसका भी होगा T plus cos of two pi capital T upon capital T, ये कैंसिल और ये भी कैंसिल। देखिए ये भी डायमेंशन लेस हो गया, ये भी डायमेंशन लेस हो गया, और यहाँ सिर्फ और सिर्फ आपका एल है, रूट टू को छोड़ दीजिएगा क्योंकि ये numerical वैल्यू है। तो ये भी राइट हैंड साइड में क्या बच रहा है, खाली एल, और लेफ्ट हैंड साइड में भी क्या है, खाली एल। तो ये जो इक्वेशन है ये डायमेंशनली क्या है, करेक्ट है। तो दो वैल्यू आपकी करेक्ट है, ए वाला और डी वाला, बी वाला और सी वाला दोनों के दोनों गलत है डायमेंशनली। ओके है, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, आई होप आपको अब समझ में भी आ गया होगा। चलिए चलते हैं इसी तरीके से अगले क्वेश्चन की तरफ। ओके, तो ये हमारा 2.15 क्वेश्चन है, 15 जिसको बोलेंगे हम। तो क्वेश्चन तो बहुत ही बड़ा सा दिख रहा है, पर इतना इजी क्वेश्चन की पूछिए मत। देखिए कैसे है। A famous relation in physics related moving mass m to the rest mass m0 of a particle in terms of speed, speed of light. This relation first arose as an consequently of special relativity due to the Albert Einstein का इक्वेशन है ये स्पेशल रिलेटिविटी का, ठीक है। A boy recall the relation almost correctly but forget where to put the constant c. C मतलब कि स्पीड ऑफ लाइट है ये, ठीक है। तो where guess where to put the missing c. अब हमको पता करना है कि c को कहाँ पास में पुट किया जाए, ठीक है। तो जनरली फॉर्मूलेज जो होते हैं हम इसको नॉर्मली बुक से पढ़ते हैं और रट लेते हैं, पर फॉर्मूलेज को क्रिएट किया जाता है और करेक्ट किया जाता है यूजिंग द डायमेंशन फार्मूला के हिसाब से। तो इसको भी हम डायमेंशनली करेक्ट करेंगे और देखिए किस टाइप से करेक्ट करते हैं। ये इक्वेशन आई होप आपको मालूम होगा, नहीं मालूम है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये होता है एम जीरो इनिशियल मास, ठीक है। ये ऑब्जेक्ट का वेलोसिटी होता है और नीचे और यहाँ पास में एक सी होता है कहीं पास में जो हमारा स्पीड ऑफ लाइट होता है। और ये होता है कि जब कोई ऑब्जेक्ट कितनी भी वेलोसिटी से ट्रैवल करता है तो उसका जो मास है वो चेंज हो जाता है और जो मास वो लूज करता है, ठीक है, वो एनर्जी के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है और जो बचा हुआ मास होता है वो आपको बताता है ये, ठीक है, एम कितना बच गया हमारा मास और बाकी जो है वो एनर्जी के फॉर्म में रिलीज हो जाता है, जो कि फॉर्मूला आता है E equal to M C square के फॉर्म में। ओके है, तो एनर्जी कितना निकल गया, वो मास कितना एनर्जी रखा है, तो वो ये बताता है। अभी देखिए इसको डायमेंशनली कैसे करेक्ट किया जाए। तो लेफ्ट हैंड साइड जो दिख रहा है आपको, इसका तो m है, मतलब कि ये जो निकलेगा डायमेंशन के फॉर्मूले में कैपिटल M निकलने वाला है। अब आर एच एस देखते हैं, तो डायमेंशन के हिसाब से इसका वैल्यू आएगा कैपिटल एम ये आएगा वन और इसका वैल्यू आएगा L T to the power minus one का स्क्वायर, ठीक है, और ये आएगा हाफ। अब देखिए ये वन है और ये डायमेंशन के फॉर्म में है तो ये इससे माइनस नहीं हो सकता। तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमको इसको numerical वैल्यू में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो numerical वैल्यू में कन्वर्ट करने का सिर्फ एक ही तरीका है कि इसके नीचे भी एक वेलोसिटी वाला फॉर्म वॉल्यूम जो वैल्यू है लिख दिया जाए, और यहाँ पास में तो जो दूसरी वैल्यू वेलोसिटी की है वो है सी, जो भी स्पीड ऑफ लाइट है वो वेलोसिटी की फॉर्म में है। तो हमारा जो सी है वो कहाँ आएगा, वो आएगा इस जगह में, इसके नीचे। तो ये आएगा सी का स्क्वायर, क्योंकि वी का स्क्वायर है तो ये भी सी का स्क्वायर बनेगा, जो कि वैल्यू होता है L T to the power minus one. और ये वैल्यू फिर बाद में इससे और इससे कैंसिल हो जाएगा और सिर्फ और सिर्फ numerical वैल्यू बचेगा। तो इससे हमारा जो आ, आपका आर एच एस है वो क्या बचेगा, सिर्फ और सिर्फ एम बचने वाला है। जो लेफ्ट हैंड साइड और R H S, left hand side और राइट हैंड साइड दोनों को दोनों बराबर कर देगा, इक्वलाइज कर देगा, इक्वल कर देगा। और हमारा ये जो फॉर्मूला है वो डायमेंशनली क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। बहुत ही सिंपल सा था एकदम, ठीक है। I hope आपको ये क्वेश्चन अब समझ में आया होगा। दिखता तो कितना बड़ा सा था और आंसर एकदम छोटा सा है कि नहीं, ठीक है। चलिए चलते हैं इसी तरीके से अगले क्वेश्चन की तरफ। ओके, तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 2.16, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। देखिए, the unit of length convenient on the atomic scale is known as angstrom. मतलब इसको स्केल करने के लिए जो हमारा unit ऑफ लेंथ है उसे एंगस्ट्रॉम के फॉर्म में लिखा जा रहा है, denoted by A to the A के ऊपर में ये बड़ा सा गोल बना देते हैं, ठीक है। तो वन एंगस्ट्रॉम होता है ten to power minus ten metre, okay है, ठीक है। The size of a hydrogen atom is about zero point five angstrom. तो जो एटम होता है हाइड्रोजन जो का जो एटम होता है वो 0.5 एंगस्ट्रॉम का ही होता है, सिर्फ बहुत ही छोटा होता है। नॉर्मली हम इसके स्केल से तो मेजर कर नहीं सकते, इसलिए हमें इस एंगस्ट्रॉम की जो unit है उसे हमें लेना पड़ा। ये एक साइंटिस्ट का नाम था जिन्होंने इसका खोज किया था, ठीक है, ठीक है। पूछ रहा है what is the total atomic volume in metre cube के फॉर्म में पूछ रहा है of a mole of hydrogen atom. मतलब एक मोल का लिया जाए तो उसका जो एटॉमिक वॉल्यूम है वो कितना निकल के आएगा, ठीक है। बहुत सिंपल सा है। देखिए नॉर्मली जो साइज लिया जाता है ये वन मोल के फॉर्म में या ये सब जो एटम का फॉर्म है ये सब के सब एक सर्कल के फॉर्म में होते हैं, ठीक है। तो हमको पूछ रहा है नम-, सबसे पहले नंबर ऑफ एटम्स को हमको समझना पड़ेगा। तो इसका वैल्यू आपको शायद याद भी होगा क्योंकि आप एलेवेंथ में हैं, तो मुझे लगता है कि आपको याद होगा कि एक मोल में कितने एटम होते हैं। तो सॉल्व करते हैं। तो वन मोल में कितने एटम होंगे आपका, वन मोल में आपके एटम होंगे six point zero two three into ten to the power twenty three atoms पाए जाते हैं। एक मोल में मिल गए नंबर ऑफ क्वांटिटीज। अब एक हाइड्रोजन एटम का वॉल्यूम अगर मैं निकाल लूं, वन हाइड्रोजन एटम का, वन हाइड्रोजन एटम का वॉल्यूम निकालना है। तो फॉर्मूला क्या बनेगा, four by three pi R cube, यही बनने वाला है। और इसको मैं अगर नंबर ऑफ एटम्स से मल्टीप्लाई कर दूं जो कि वन मोल के अंदर आता है, तो हमें टोटल वॉल्यूम निकल जाएगा, टोटल एटमिक वॉल्यूम निकल जाएगा। तो यही तो हमको चाहिए। तो टोटल इसमें से देखिए एक चीज गिवन वैल्यू जो भूल गया मैं, रेडियस। तो रेडियस जो दिया गया है वो दिया गया है जीरो पॉइंट फाइव आंगस्ट्रॉम को बोलते हैं ten to the power minus ten metre. तो इसका significant figure कितना होगा, वन होने वाला है, इसका ध्यान दीजिएगा, ठीक है। ये बहुत ही काम का है यहाँ पास में। तो टोटल एटमिक वॉल्यूम कितना निकल के आएगा, एन, एन मतलब कि ये वाला वैल्यू इनटू इसको करेंगे तो आएगा four by three pi r cube. Values को पुट कर दीजिए, six point zero two three into ten to the power twenty three, four by three, three point one four और आर आएगा आपका zero point five into ten to the power minus ten का क्यूब, ठीक है। तो देखिएगा इस चैप्टर में आपको थोड़ा सा ना न्यूमेरिक ये क्या बोलते हैं मल्टीप्लिकेशन आपको बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड आने वाला है, मतलब बड़ी बड़ी वैल्यूज आने वाली है। और इस क्वेश्चंस में एक्चुअल में ये आपका दो या तीन मार्क्स का ही आता है, पर मैथमेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू में ये बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूम कर लेता है। तो बिना प्रैक्टिस के ये आपका काफ़ी ज़्यादा टाइम को खा जाएगा एग्जाम टाइम पे। तो आपको इसको ध्यान देना है और आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना है, तभी जाके आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। और अगर आपके पास टाइम कम है तो आप इतना तक में छोड़ के आप इसकी राउंड फिगर वैल्यूज निकाल के लिख दीजिएगा अगर टाइम कम है एग्जाम में तो। पर इसके चक्कर में आप बड़े मार्क्स के क्वेश्चंस को मत छोड़ दीजिएगा, ठीक है। जनरली इन क्वेश्चंस को इसलिए ही दिया जाता है कि आपके ज़्यादा से ज़्यादा टाइम कंज्यूम हो जाए, ठीक है, ठीक है। तो अब इसको सॉल्व आप इजीली कर सकते हैं, numerical वैल्यूज़ है ये। तो जनरली इसको आप जब भी सॉल्व करेंगे टेन के पावर को अलग से कर लीजिएगा और बाकी को अलग से सॉल्व करके देखिएगा। टेन को कभी भी बीच में इंटरफेयर मत कराइएगा। ये फोर बाई थ्री है और ये थ्री पॉइंट वन फोर है और पॉइंट फाइव का क्यूब होता है जीरो पॉइंट वन टू फाइव, ठीक है। और बाकी वैल्यूज तो आप लिख ही सकते हैं, ten to the power twenty three है और इसका लिखेंगे तो ten to the power minus thirty आएगा। जब इसको सॉल्व करेंगे तो आपकी वैल्यूज आएगी three point one five two into ten to the power minus seven और वॉल्यूम है तो मीटर क्यूब, ठीक है। तो क्या आप इस वैल्यू को यहीं तक छोड़ देंगे? बिल्कुल भी नहीं। आपको ध्यान देना है कि इनमें से जो वैल्यूज दी गई थी सबसे छोटा वैल्यू आया था point five into two power minus ten metre cube और इसका significant figure सिर्फ और सिर्फ वन था, तो इसका भी वैल्यू वन ही आएगा। तो इसको लिखेंगे हम three into ten to the power minus seven metre cube. देखिए ये वन significant figure तक आता है, इस वैल्यूज को significant figure के अंदर में नहीं लिखा जाता है, ठीक है।
तो ये थ्री आएगा, तो इस वैल्यू, ये वैल्यू जो है ये हट जाती है। ओके है, सिंपल सा था एकदम क्वेश्चन, ठीक है। कोई डाउट आएगा तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिएगा, ठीक है। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 2.17, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, ये भी थोड़ा मॉलिक्यूलर वाला फॉर्म है। देखिए क्या लिखा गया क्वेश्चन में, क्या पूछ रहा है। बोल रहा है कि one mole of an ideal gas at in standard temperature and pressure occupy 22.4 L molar volume. तो आपको एक मोल का क्वांटिटी दिया गया है जो कि प्रेशर के फॉर्म में अगर चेक करें तो ये 22.4 लीटर तक का जगह ले लेता है मोलर के फॉर्म में अगर इसको लेते हैं तो। मतलब कि एक कंटेनर है और इस कंटेनर में 22 जो लीटर होता है एक्चुअल में वो जगह लेने की बात होती है, कितना ले रहा है वो 22.4 लीटर तक ले ले रहा है ये जगह, ठीक है। पूछ रहा है what is the ratio of molar volume to the atomic volume, मतलब मोलर और एटॉमिक वॉल्यूम का रेशियो पूछ रहा है। इसमें मोल ऑफ हाइड्रोजन बोल रहा है कि वन मोल ऑफ हाइड्रोजन जो, क्योंकि ये वन मोल ही यहाँ पर दिया गया है, तो इसमें साइज ऑफ जो हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल है उसका साइज दिया गया है वन एंगस्ट्रॉम और रेशियो पूछ रहा है आपका, ठीक है। Why is this ratio so large, अभी तो रेशियो ही नहीं निकाला तो लार्ज की तो दूर की बात है, पहले रेशियो निकालते हैं फिर बताएंगे कि लार्ज क्यों है ये, ठीक है। ठीक है, तो सबसे पहले मोलर के फॉर्म में भी देख लेते हैं इसको। तो मोलर वॉल्यूम बहुत सिंपल सा दिया गया है यहाँ पास में, देखिए तो मोलर वॉल्यूम दिया गया है 22.4 लीटर और ये आपका मीटर क्यूब में इसको कन्वर्ट करना पड़ेगा, लीटर में है तो। तो वन लीटर जो होता है उसको मीटर क्यूब में जब हम लोग कन्वर्ट करते हैं तो उसको वन बाई थाउजेंड के फॉर्म में लिखा जाता है, ठीक है। तो देखिए वन बाई मतलब वन लीटर जो होता है आपका वो आपका होता है वन बाई या फिर इसको लिखते हैं ten to power minus three metre cube के फॉर्म में लिखा जाता है। तो इसको भी ऐसे ही कन्वर्ट करेंगे तो ट्वेंटी टू पॉइंट फोर और ये आएगा ten to power minus three metre cube, okay है। और एटॉमिक वॉल्यूम को अगर निकाला जाए, एटॉमिक वॉल्यूम जो हम लोग पिछले क्वेश्चन में कर चुके हैं, ठीक है, तो इसकी वैल्यू आएगी, सॉरी स्पेलिंग गलत हो रही है, एटॉमिक वॉल्यूम, थोड़ा राइटिंग मेरा इतना अच्छा नहीं आ रहा है क्योंकि पैड में बहुत दिन हो गए लिखे हुए भी, तो बहुत दिन तक लिखूंगा तो शायद ठीक हो जाए राइटिंग। तो एटॉमिक वॉल्यूम जो निकल के आ रहा है वो कितना आएगा, वन मोल का निकालना है ना, याद रखिएगा। तो पहले मोल इनटू जो वॉल्यूम है उसे हम सर्कल के फॉर्म में लिखते हैं, ठीक है। तो हमारा वैल्यू आएगा four by three pi r cube, ये आएगा six point zero two three into four by three into three point one four into R का जो वैल्यू है, देखिए साइज जो बोल रहा है मतलब कि रेडियस बोला है एक्चुअल में ये, तो इसको आप लिखेंगे कितना, इसको लिखेंगे ten to the power minus ten का क्यूब, ठीक है। साइज जो आपको बोलता है तो हमेशा इसको याद रखिएगा कि रेडियस बोल रहा है ये, ठीक है। ठीक है, चलिए इसको सॉल्व करके देखेंगे जब आप, तो इसकी वैल्यू आएगी near about twenty five point two one into ten to the power minus seven. यहाँ पास में मैं कैलकुलेशन नहीं कर रहा हूँ जिससे मैं अपने टाइम को बचा पा रहा हूँ, क्योंकि मैंने इसको ऑलरेडी सॉल्व करके देख चुका हूँ मैं कि कितने वैल्यू आने वाला है इसका, ठीक है। इसके नोट्स आपको वीडियो के लिंक में मिल जाएंगे।
तो ये वैल्यू हमारा निकल के आता है, ठीक है। अब इसका रेशियो निकालना है हमको, तो रेशियो जो निकालेंगे हम लोग किसका किसका निकालेंगे, मोलर अपॉन एटॉमिक का निकालना है हमको, ओके। तो रेशियो निकालेंगे तो मोलर है आपका 22.4 into ten to the power minus three, ये पॉइंट है यहाँ पास में, और इसका आएगा 25.21 into ten to the power minus seven. ये माइनस सेवन ऊपर जाएगा तो पॉजिटिव बन जाएगा और सेवन में से थ्री आएगा तो फोर बचेगा, तो ये आएगा ten to the power four. और इसको अगर आप सॉल्व करेंगे तो देखिए ये वैल्यू छोटी है, ये वैल्यू बड़ी है, तो आपकी वैल्यू जो आएगी पॉइंट में आएगी, तो कितना आएगा पॉइंट एट नाइन। ओके है, ठीक है। अभी इसका significant figure हमको एक्चुअल में अगर लिखा भी जाए तो ये इसको अगर चेक करेंगे तो नाइन को इधर करेंगे तो ये एट है तो नाइन बन जाएगा और पॉइंट नाइन आएगा लगभग, और नियर अबाउट ये वन के फॉर्म में रहने वाला है। हमको लेना देना है इससे टेन टू पावर फोर से। अभी इससे लेना देना क्या है हमको, लेना देना ये है कि जो रेशियो आ रहा है इन दोनों के बीच का वो काफ़ी ज़्यादा आ रहा है, टेन टू पावर फोर, जो बहुत होता है, लगभग आपका दस हज़ार गुना आपका होता है, लगभग टेन थाउजेंड टाइम्स, टेन थाउजेंड है ना, जो बहुत होता है। तो ऐसा क्यों है? ऐसा सिंपल सी बात है कि अगर आप खाली एटम एटम के वॉल्यूम को, जो आपका मॉलिक्यूल है, खाली मॉलिक्यूल के वॉल्यूम को अगर ऐड करते हैं तो नियर अबाउट इतना आता है, पर एक्चुअल में ये काफ़ी ज़्यादा जगह लेता है। तो ये जो मॉलिक्यूल्स दिख रहे हैं आपको ये सब, इन मॉलिक्यूल्स के बीच में ये काफ़ी ज़्यादा गैप है, जो ये बता रहा है, ये वैल्यू जो रेशियो का निकल के आ रहा है वो यही बता रहा है कि जो रेशियो, ये जो मॉलिक्यूल्स है, इन दोनों मॉलिक्यूल्स के बीच में जो गैप है वो बहुत ही ज़्यादा लार्ज है, ठीक है, सो लार्ज। ये पूछा ना this ratio so large why, तो इसका रीजन है कि the gap between the two molecules या फिर every molecules is so large, that's why it's take so much volume. Simple सा आंसर था एकदम, ठीक है, ठीक है। I hope ये क्वेश्चन भी आपको अब समझ में आया होगा। फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन आप ही के लिए है, ठीक है। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ओके, तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है ये भी। एक्चुअल में ये क्वेश्चन आपका थोड़ा थ्योरेटिकल बेस ज़्यादा है, तो आपको इसको थ्योरी की फॉर्म में लिखना पड़ेगा। तो थ्योरी तो मैं नहीं लिखवाऊंगा, आपको पीडीएफ नोट्स में मिल जाएगा, पर मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ और I hope आपको समझ में भी आ जाए। पूछ रहा है explain this common observation clearly. If you look out of the window of a fast moving train, अगर आप कभी ट्रेन पे बैठे हैं तो, नहीं बैठे हैं तो बस पे तो बैठे होंगे, बस पे भी नहीं बैठे हैं तो कम से कम ट्रैवल तो करते ही होंगे, बाइक कार किसी से भी, ठीक है, तो आप उसको भी ऑब्जर्व करके देख सकते हैं। The nearby tree, houses, etc seems to move rapidly in a direction opposite to the train motion. तो जब आप गाड़ी से चल रहे होंगे तो कोई भी चीज़ अगर आप जब बाहर देखते हैं, बाजू में आपके जो गाड़ियाँ पड़ी, अ, मान लीजिए कोई ट्री है छोटा सा या घर है, तो जब आप आगे बढ़ते हैं तो आपको, जैसे आप इस तरीके से आगे बढ़ रहे हैं तो यहाँ पास में जो ट्री है आपको लगेगा कि ये पीछे जा रहा है, मोशन में तो आप हैं पर लगेगा कि ये पीछे जा रहा है आपको, ठीक है, ऐसा हमको महसूस होता है। फिर बोल रहा है but the distance object, hill top, moon, star, मान लीजिए कि आप चल रहे हैं यहाँ से और आपको एक बड़ा सा पहाड़ दिखा बहुत दूर में, ठीक है, और आप इस पहाड़ को भी देख रहे हैं, तो या फिर यहाँ पास में कोई अपना सन है, दिन में आपको दिखाई दे रहा है, आप चले जा रहे हैं, सन आपको दिख रहा है यहीं पास में, हिले नहीं रहा है सन, ऐसा क्यों हो रहा है आपको, ये पूछा। Seems to be stationary, in fact since you are aware that you are moving, this distance object seems to move with you. Actual में आपको ऐसा महसूस भी हो रहा होगा, इनफैक्ट जो हो रहा है आप मूव कर रहे हैं, ठीक है। तो इसका रीजन क्या है? इसका रीजन बहुत सिंपल है। लाइन ऑफ साइट का नाम आपने सुना होगा, शायद नहीं सुना भी हो या सुना भी हो सकता है आपने। लाइन ऑफ साइट मतलब कि जो आप देख रहे हैं और जिस ऑब्जेक्ट को देख रहे हैं, यहाँ से यहाँ का लाइन ऑफ साइट का जो वेक्टर पोजीशन देख रहे हैं, ये एंगल, ये जो डायरेक्शन है आपकी, इस डायरेक्शन को आपको ध्यान देना है, ठीक है। तो अगर ऑब्जेक्ट आपके बहुत पास है तो आप जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे वैसे वैसे ये लाइंस ऑफ साइट की जो डायरेक्शन है वो चेंज होना चालू हो जाएगा, बहुत ही जल्दी जल्दी आपका चेंज होगा। और लाइन ऑफ साइट का जो डायरेक्शन है अगर चेंज होता है बहुत ही जल्दी जल्दी, तो ये ऑब्जेक्ट भी आपको मोशन में नजर आएगा। लाइन ऑफ साइट का ही खेल है, ठीक है। जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे इसका डायरेक्शन वैसे वैसे चेंज होगी, इसके एंगल में वैसे वैसे चेंज आएगा, और जैसे जैसे आपका चेंज आएगा डायरेक्शन में, ठीक है, डायरेक्शन मतलब कि देखिए आगे बढ़ते जा रहे हैं तो इसका डायरेक्शन आपका, जब आप यहाँ पहुँचेंगे तो ये आपका ऐसा हो जाएगा, जब आप यहाँ पहुँचेंगे तो ऐसा हो जाएगा। देखिए डायरेक्शन में चेंज दिख रहा है आपको, एंगल में चेंज आया तो, तो इस तरीके से आपको इसको समझना है, ठीक है। और जैसे जैसे आप जाएँगे वैसे वैसे डायरेक्शन चेंज होती जाएगी, और डायरेक्शन चेंज होने के कारण, डायरेक्शन चेंज होने के कारण ऑब्जेक्ट आपको बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा जल्दी चेंज हो रहा है, तो इसलिए आपको ऑब्जेक्ट भी है जो मोशन में बहुत तेजी से नजर आएगा। अब इसी तरीके से अब ये ऑब्जेक्ट है और इसको देखिए, ये बहुत ही ज़्यादा दूर में है, ठीक है, मैं बनाया नहीं हूँ भले, तो देखिए इसका एंगल देखिए ये वाला, फिर आप यहाँ पहुँच जाएँगे तो इसको देखिए, तो ये जो एंगल में जो ये चेंज आ रहा है देख रहे हैं, मतलब इसकी डायरेक्शन आपको लगेगा कि बहुत ही कम चेंज हो रहा है। तो नियर अबाउट ये ऑब्जेक्ट आपको कैसा दिखाई देगा, ये ऑब्जेक्ट आपको स्टेशनरी टाइप का दिखाई देगा, मतलब ये हिलता हुआ आपको दिखाई नहीं देने वाला है, ठीक है। थोड़ा बहुत आपको महसूस होगा कि ये पीछे जा रहा है, पर ना के बराबर, जितना दूर होगा उतना ज्यादा आपको महसूस होगा कि ये स्टिल पोजीशन पे है। अगर आप सन को देखेंगे तो आप हजार किलोमीटर चल रही है तब भी आपको सन लगेगा कि वहीं पास में ही है, मतलब वहीं का वहीं खड़ा है, ऐसा आपको महसूस होगा। पर एक्चुअल में तो सबके सब मूव करते ही, आपको मालूम होगा कि दुनिया में ऐसा कोई ऑब्जेक्ट नहीं है जो कि स्टेशनरी पोजीशन पे है।
इवन हमारा पूरा यूनिवर्स भी जो है वो भी मोशन के फॉर्म में है। नॉर्मली हम जानते हैं कि सन हमारा ये है, अर्थ इस मोशन में तो ऐसा घूम ही रहा है, सारे अर्थ है, सारे प्लैनेट्स इस टाइप से घूम रहे हैं, सब के सब मोशन में। और एक्चुअल में देखा जाए तो सन भी ट्रैवल कर रहा है, फिर ये भी ट्रैवल कर रहा है ऐसे घूमते हुए, ये भी सब के सब है इस टाइप से ये गोल घूमते हुए, ये हेलिकल शेप में ऐसे ऐसे चलते रहते हैं इस टाइप से, इस टाइप से बोलते हैं वैसे तो। सब के सब ऐसे ट्रैवल कर रहे हैं एक्चुअल में देखा जाए तो, ठीक है। ऐसा नहीं है कि सन भी अपनी जगह में बैठा हुआ है, या अर्थ तो मोशन में है ही दो तरीके से, पहला ये खुद घूम रहा है अपनी तरफ और दूसरा ये सन के चारों तरफ घूम रहा है, वो तो अलग है। साथ में ये मोशन में आगे भी बढ़ रहा है, इस तरीके से ये आगे भी बढ़ रहा है, ये भी आगे बढ़ रहा है, ठीक है, सब के सब ट्रैवल कर रहे हैं। पर हमको उतना दूर नहीं जाना, उतनी ज़्यादा दूर तक नहीं सोचना है हमको, ठीक है, ठीक है। तो I hope ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। इसको थ्योरी फॉर्म में आप अपने से आपको लिखना है, अगर नहीं बनेगा तो कोई बात नहीं है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इसका पीडीएफ का लिंक मिल जाएगा, उसमें आप थ्योरी देख लीजिएगा, ठीक है, ठीक है। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ओके स्टूडेंट्स, तो ये क्वेश्चन भी बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, थोड़ा सा ट्रिकी भी है और थोड़ा सा आपके, जो आपका सिलेबस है उसमें जो आपके unit कन्वर्जन वाले टॉपिक्स हैं उससे रिलेटेड ज़्यादा है, ठीक है। जैसे एस्ट्रोनॉमिकल unit था, एंगस्ट्रॉम unit था, वैसे एक पार्सेक करके भी unit है जो सबसे बड़ा unit माना जाता है, ठीक है। बहुत ही लॉन्गर डिस्टेंस को ट्रैवल करते हैं जो चीज़ें, उनको नापने के लिए लाइट ईयर से भी आपका ज़्यादा इसका डिस्टेंस होता है, ठीक है। तो इसको कैसे देखना है इसको देखते हैं। तो क्वेश्चन में तो काफ़ी करेक्ट चीज़ें दी गई हैं, जैसे दिया गया है the principle of parallax method. तो पैरालैक्स को भी आपको याद ही होगा कि मान लीजिए कि अगर ये मून है तो आपको यहाँ से अर्थ से इसका मून का डिस्टेंस फाइंड आउट करना है, तो इस पॉइंट से पहले इसको यहाँ देखिए, फिर इधर से यहाँ देखिए, ठीक है। और इसके ये वाली वैल्यूज़ को आपको मालूम होगा, और यहाँ से इस एंगल को देखिए तो हमारे पास में एक फार्मूला है, क्या फार्मूला था, theta equal to arc upon radius करके फार्मूला है। तो अगर हमको ये आर्क ये वाला मिल जाए वैल्यू जो कि हम निकाल सकते हैं बाय द मैथमेटिकल टर्म से, और एंगल हमको मालूम हो जाए अगर, वो भी हम लोग निकाल सकते हैं, तो हम आराम से इसकी डिस्टेंस को फाइंड आउट कर सकते हैं बिना मून तक जाए। और ये काफ़ी इस यूजफुल फार्मूला भी है, दिखता तो बहुत छोटा सा है पर बहुत ही काम का फार्मूला है, ठीक है। तो ये parallax method था आपका, किसी भी डिस्टेंस को फाइंड आउट करने के लिए, इसका दूर के डिस्टेंस को फाइंड आउट करने के लिए इसका यूज किया जाता है। और इसी मेथड से आपको ये आर्क मतलब कि इसका साइज भी पता कर सकते हैं हम लोग, ठीक है। तो मैं आपको इसमें डिटेल में नहीं जाऊंगा अभी, क्योंकि इसका वीडियो मैंने पहले से ही बना के रखा हूं, तो इस unit के वीडियो में लिंक में आपको मिल भी जाएगा, ठीक है। नहीं तो मैं इसको ऊपर के आई बटन में भी इसको दे दूंगा लिंक को, ठीक है। देखिए इसमें क्या बोल रहा है फिर कि ये आपको सेक्शन भी दे दिया गया है। Is to determine the determine distance of very distance object star like the base line A B in the line joining the earth to location sixth month a part in its orbit around the sun. तो सिक्स्थ मंथ के बाद जो आपका एक लोकेशन जो घूम रहा है वो सिक्स्थ मंथ बोला है ना, मतलब अगर ये सन है आपका तो ये अर्थ जब घूम रहा होगा इस टाइप से तो ये डायमीटर बना रहा होगा कुछ, ठीक है। तो उसका जो डिस्टेंस है वो दे दिया है आपका three into ten to the power eleven metre के आसपास। ये हमारा अर्थ है जो घूम रहा है, ठीक है। However even the nearest star are so distance that with such a long base line, जो हमारा सबसे नियरेस्ट स्टार है वो भी बहुत बड़ा बेस लाइन बनाता है। ये आपका जो लाइन दिख रहा है, they show a parallax only on the order of one second. और हमको सिर्फ और सिर्फ सिक्स मंथ नहीं, सिर्फ एक सेकेंड का parallax method को चेक करना है कि एक सेकेंड बाद में ये अर्थ जो है ये कितना मूव कर गया होगा। तो इसको हमको parallax method से चेक करना है। तो इसमें हमको क्या यूज करना है, पार्सेक का unit निकालना है। दिख रहा है देखिए, a parsec is a convenient unit of length on the astronomical scale. तो एस्ट्रोनॉमिकल एक unit है ये भी, और इस स्केल में हमको इसको चेक करना है, ठीक है। It is the distance of an object that will show a parallax of one second, one second of arc from opposite end of a base line, opposite end of a base line equal to distance from the earth to the sun. Okay, how much is a parsec in terms of the metre. और पार्सेक को हमको मीटर के फॉर्म में चेक भी करना है, ठीक है। तो हमें यहाँ पास में टाइम दे दिया गया है कि एक इतने वन सेकेंड में ये कितना दूर ट्रैवल कर जाएगा। तो ट्रैवल करने के लिए हमें इसे रेडियन में कन्वर्ट करना पड़ेगा वैल्यू को, ठीक है। तो सबसे पहले आपको कुछ वैल्यूज मालूम होनी चाहिए, जैसा कि one astronomical unit, one A U कितना होता है। तो वन एस्ट्रोनॉमिकल unit होता है one point four nine six into ten to the power eleven metre होता है। फिर हमें जो एंगल दिया गया है, ये एंगल जो कन्वर्ट हो रहा है ये वन सेकेंड में कितना जगह बना रहा है, तो इसको वन सेकेंड दिया गया है। तो वन सेकेंड को आपको रेडियन में कन्वर्ट करना है, तो इसको पहले आपको मिनट में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो मिनट में कन्वर्ट करने के लिए वन बाई सिक्सटी करते हैं इसको, और मिनट को फिर डिग्री में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो इसको भी बाई सिक्सटी फिर से कर देते हैं। तो दो बार सिक्सटी सिक्सटी करेंगे तो ये डिग्री में कन्वर्ट हो गया, और ये अभी डिग्री में है ना, और डिग्री को रेडियन में कन्वर्ट करने के लिए क्या करते हैं, पाई बाई वन एटी करते हैं। तो ये अब आपका रेडियन में कन्वर्ट हो गया। तो आपको एंगल दे दिया है, आपको आर्क दे दिया है जो कि हम वन एस्ट्रोनॉमिकल unit के फॉर्म में लेने वाले हैं, ठीक है। यहाँ पर मैं देख दिए, देखिए parsec convenient unit for length of the astronomical scale के फॉर्म में दे रहा है, तो हमको वन एस्ट्रोनॉमिकल unit लेना है। अब हमको निकालना क्या है, हमको निकालना है रेडियस, कि जब ये घूमेगा ऐसे गोल करके तो इसका डिस्टेंस कितना निकलने वाला है, ये रेडियस जो निकल रहा है वो कितना निकल के आने वाला है, जो कि हम पार्सेक के फॉर्म में निकालना ये।
ठीक है, ये एक आपको एग्जाम्पल दिया है, इसी वैल्यू को नहीं लेना है आपको, ठीक है, आपको वैल्यू एस्ट्रोनॉमिकल के फॉर्म में लेना है और एंगल आपको वन डिग्री का लेना है, तब आपको ये रेडियस निकालना है, जो कि काफी बड़ा होने वाला है, देखिएगा कितना है। ठीक है, ठीक है, देखिए अर्थ और सन के बीच का जो डिस्टेंस है उसको निकाल रहे हैं पार्सेक के फॉर्म में। तो रेडियस को ऊपर ले जाएंगे, थीटा को नीचे लेके आएंगे, तो हमारा जो फॉर्मूला है वो क्या निकल के आएगा, रेडियस इक्वल टू, कहीं पास में भी समझ में नहीं आए तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिएगा, ठीक है, ये थीटा है, तो आर्क हो गया हमारा 1.496 into ten to the power eleven metre. ये आपका एस्ट्रोनॉमिकल unit होता है जो कि आपको बुक में मिल जाएगा, आपको इसको खुद याद करना पड़ेगा, नहीं तो आपको इसको निकालना आना चाहिए, ठीक है, आपके बुक में ये मिल जाएगा आराम से। फिर आता है थीटा। थीटा को हमने रेडियन में अभी अभी कन्वर्ट किया है, तो आपको ये वैल्यूज को आपको लिखना है, ठीक है। तो इसकी वैल्यू को अगर आप सॉल्व करेंगे, इसको रेडियन को, इसको पूरी वैल्यू को सॉल्व करेंगे तो इसकी वैल्यू निकल के आती है 4.85 into ten to the power minus six radian. इस वैल्यू को मैंने पहले से निकाला हूँ, ठीक है, इसलिए मैं इसको यहाँ नहीं कर रहा हूँ। थीटा की वैल्यू आपके यहाँ लिखना है 4.85 into ten to the power minus six radian, ठीक है, रेडियन मतलब कि मीटर के फॉर्म में है वो, ठीक है, ठीक है। अब इसको सॉल्व अप करेंगे तो ये माइनस सिक्स ऊपर जाएगा, ठीक है, और ये वैल्यू आपका लगभग 17 बन जाएगा, ठीक है। और देखिए ये 4.85 है, ये 1 पॉइंट है, तो इसको 14 कर लीजिएगा आप, और इसको 4 को जगह 5 मान लेंगे तो ये लगभग लगभग 9 है, तो ये 4 पॉइंट, ये लगभग लगभग आपको 15 के फॉर्म में आ जाएगा। और ये ऊपर जाएगा तो इसका एक पॉइंट एक जीरो जो है इसको दे देंगे अगर आप, ठीक है, तो ये 15 बन जाएगा, 1 पॉइंट के जगह ये 15 के आसपास बन जाएगा। तो 15 को अगर 5 से अगर डिवाइड करते हैं नियर अबाउट 3 के आसपास आने वाला है आपकी वैल्यू, तो इसकी वैल्यू है 3.08। कुछ कैलकुलेशंस मैं इसी टाइप से करता हूँ जिससे हमारा आंसर जल्दी आ जाता है, प्रोडक्टिविटी मतलब हमारे आंसर्स बहुत जल्दी आए और हमारा टाइम वेस्ट नहीं होना चाहिए, ठीक है। और ये टेन टू पावर सिक्सटीन बचता है क्योंकि एक जीरो इसको दे दिए थे। तो ये आपका पार्सेक है, पार्सेक जो एस्ट्रोनॉमिकल unit के फॉर्म में होता है, पूछा ना how much is a parsec in terms of metre, तो इतना होता है 3.08 इंटू टू पावर सिक्सटीन मीटर के आसपास होता है, जो कि 1 पार्सेक का फॉर्म बनता है, पार्सेक, ठीक है। तो इस तरीके से हम पार्सेक unit को निकाले हैं, जो कि 1 सेकंड में एक एस्ट्रोनॉमिकल unit अगर ये ट्रैवल कर जाता है, इतना अगर आर्क बना लेता है, ठीक है, इस टाइप से अगर ये 1 एस्ट्रोनॉमिकल unit का आर्क बनाता है, देखिए यहाँ से यहाँ तक का, ओके है। तो और एंगल हमको दे दिया 1 सेकंड, सिर्फ एक सेकंड में आपको समझ लीजिए कि कितना डिस्टेंस ट्रैवल कर लेता है ये, काफ़ी ज़्यादा डिस्टेंस। तो एक सेकंड भी बहुत होता है, लगता तो बहुत छोटा सा unit है, हमारी घड़ी में ऐसी बस टिक करता है तो हमारा काम हो जाता है। देखिए यहाँ से ऐसे ही गया और ये टिक किया बस तो खत्म। पर अर्थ सोचिए कितना फास्ट चल रहा होगा आपका, कि ये कितना ज़्यादा डिस्टेंस ट्रैवल कर रहा है। तो अगर आप इसको बड़े रूप में देखें तो इमेजिनेशन करेंगे तो आपको पता चलेगा कि वन सेकेंड जो टाइम है वो कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट टाइम है। ठीक है, हम तो ऐसे ही वेस्ट कर देते हैं काफ़ी सारे अपने टाइम को। चलिए इस चीज़ का डिस्कशन वैसे नहीं किया जाएगा, हम लोग नॉर्मली क्योंकि क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। ठीक है, तो चलते हैं इसी तरीके से अगले क्वेश्चन की तरफ। ओके स्टूडेंट्स, तो ये हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है 2.20। तो क्वेश्चन क्या बोलता है, the nearest star to our solar system is 4.29 light year away. मतलब हमारे सोलर सिस्टम जो है, ठीक है, तो इतना दूर हमारा सबसे नियरेस्ट स्टार है हमारे अर्थ से बोल सकते हैं। ठीक है, तो how much is this distance in terms of parsec. तो ये जो वैल्यू है ये कितना दूर है इन टर्म्स ऑफ पार्सेक के फॉर्म में, अगर इसको हम देखा जाए। ठीक है, तो पूछ रहा है कैसे निकाला जाए। पहले सबसे पहले पार्सेक के फॉर्म में इसको कन्वर्ट करना है, और सेकंड फॉर्म है how much parallax would this star named Alpha Centauri so when viewed from two location of the earth 6 month apart in its orbit around the sun. मतलब कि हमको parallax method से भी फाइंड करना है कि इसका जो एक्चुअल में आर्क जो दिख रहा है आपको यहाँ पर, देखिए parallax method दिख रहा है यहाँ पर, इसमें view to location around the orbit, तो how much parallax would be, मतलब कितना पैरेलैक्स हो रहा है, मतलब कितना एक एंगल ये बना रहा है, एक्चुअल में ये पूछ रहा है यहाँ पास में कितना ये एंगल बना रहा है। ठीक है, ठीक है, तो चलिए आपको मैं बताता हूँ कि किस टाइप से इसको करना है। ठीक है, तो सबसे पहला तो आपको इसको पैरेलैक्स, इसको पार्सेक के फॉर्म में कन्वर्ट करना है 4.29 को, जो कि बहुत ही सिंपल सा चीज़ है। कैसे कन्वर्ट करेंगे देखिए, तो सबसे पहले आपको मालूम होना चाहिए कि लाइट ईयर जो है इसका जो वैल्यू है वो कितना होता है। तो वन जो लाइट ईयर होता है वो होता है आपका four point sorry nine point four six into ten to the power fifteen metre का होता है। और जो वन पार्सेक होता है, ठीक है, वो होता है आपका three point zero eight into ten to the power sixteen metre. Okay है, ठीक है। अब हमको क्या करना है, सबसे पहले इसको आपको मीटर के फॉर्म में, नॉर्मल के फॉर्म में कन्वर्ट करना पड़ेगा, जो लाइट ईयर के फॉर्म में दिया गया है यहाँ पास में। तो distance of Alpha Centauri from the earth जो हमारा दिया गया सोलर सिस्टम वाला, जो कि हमारा डिस्टेंस है किसका, आ, हमारे नियरेस्ट स्टार का है, जो कि इसको नाम रखा गया है अल्फा सेंचुरी। ठीक है, तो इसका डिस्टेंस देखिए कितना है, तो इसका डिस्टेंस जो है वो है four point two nine जो हम डिस्टेंस निकाल रहे चीज़ का याद रखिएगा, सोलर सिस्टम बोल रहे हैं मतलब हमारे अर्थ से कितना दूरी पे है उसका डिस्टेंस दिया गया है ये, ठीक है, कंफ्यूज मत होइएगा। तो लाइट ईयर, ठीक है, तो 4.29 लाइट ईयर को चेंज करेंगे मीटर में तो आएगा four, uh, nine point four six into ten to the power fifteen metre, okay है। और इसको फिर बाद में पार्सेक से अगर मुझे कन्वर्ट करना है तो पार्सेक से क्या करूंगा मैं, इसको डिवाइड कर दूंगा तो ये पार्सेक में कन्वर्ट हो जाएगा। तो 3.08, कोई भी चीज़ को कन्वर्ट करना रहता है तो इसी फॉर्म से हम कन्वर्ट करते हैं। ये हो गया 16 मीटर डिवाइड हो गया, तो इसका आंसर आएगा, डिवाइड करेंगे तो 1.32 पार सेक, ठीक है। सॉल्व आप कर लीजिएगा, मैं सॉल्व करूंगा तो वीडियो फिर से बड़ा हो जाएगा और ज़्यादा। वैसे ही काफ़ी बड़ा वीडियो ये बन चुका है क्योंकि हमने काफ़ी सारे क्वेश्चंस को इसमें सॉल्व करके देखा है। मेन पॉइंट है कि आपको कैसे करना है, ठीक है। तो ये तो बहुत ही सिंपल सा चीज़ था। इसका अगला पार्ट थोड़ा सा और भी सिंपल है, सिंपल तो है ही पर थोड़ा सा ट्रिकी है, और वो ट्रिकी चीज़ क्या है वो मैं आपको अभी दिखाता हूँ, ठीक है। तो नेक्स्ट जो चीज़ है यहाँ पास में how much parallax, मतलब कितना एंगल वो फॉर्म कर रहा है उसको देखना है। और ये बोल रहा है to location from the earth, uh, 6 month a part in orbit around the sun, मतलब ये हमारा अगर सन है और ये हमारा अर्थ ऐसे घूम रहा है तो 6 मंथ मतलब कि यहाँ से ये यहाँ जरूर पहुंच चुका होगा। तो this is our arc, ठीक है। और एज्यूम कर लीजिए कि आपका कहीं पास में भी ये आपका स्टार है, या अल्फा स्टार बोलते हैं, तो ये हमारा वैल्यू हो गया। तो यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस दे दिया, देखिए ये वाला डिस्टेंस, एंगल हमको निकालना है थीटा, और ये वैल्यू भी हमारे पास में है 6 मंथ वाला, ठीक है। तो ये वैल्यू जो हमारी है ये कितनी दी गई है इसको भी हमको फाइंड आउट करके निकालना पड़ेगा। तो ये जो वैल्यू होती है ये यहाँ से यहाँ तक वाली, ठीक है, इसमें भले गिवन नहीं दिया है पर इसको आपको रिमाइंड करना या आपको इसको याद करके रखना पड़ेगा कि जो आर्क होता है ये अर्थ का यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस होता है 6 मंथ का, उसको हम बोलते हैं 2 एस्ट्रोनॉमिकल unit के फॉर्म में लेते हैं। अब 1 ए यू कितना होता है इसको हम लोग पिछले वीडियो में देखे भी थे। तो 1 ए यू जो होता है आपका वो आता है आपका 1.496 into ten to the power eleven metre. ये एक unit है एक्चुअल में, और ये unit हमारा अर्थ के डायमीटर को बताता है। तो 2 एस्ट्रोनॉमिकल unit हमारा, आ, ये आपका डायमीटर होता है, क्योंकि रेडियस जो होता है वो आपका सन से स्टार अपना अर्थ की जो डिस्टेंस होता है रेडियस, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है, आ, उसको हम लोग क्या करेंगे इतना लेके चलते हैं। आ, आपके दिमाग में ये भी आ सकता है कि जो अर्थ हमारा वो इक्लिप्स शेप में चलता है तो ये डिस्टेंस कहाँ से लिया जाए। तो नॉर्मली हम एज्यूम करके चलते हैं कि अर्थ जो हमारा सन के चारों तरफ चक्कर काट रहा है वो एक सर्कल के फॉर्म में काट रहा होगा, ठीक है, और उसके बेसिस पे इसको लिया जाता है वैल्यूज को।
तो टू एस्ट्रोनॉमिकल unit जो है तो two into one point four nine six into ten to the power eleven metre का होगा और इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये अराउंड 2.99 या फिर इसको आप बोल सकते हैं कि 3 into ten to the power eleven metre के आसपास आपका वैल्यू आएगा। ठीक है, अब थीटा हमको चाहिए तो थीटा की वैल्यू कितनी होने वाली है? थीटा की वैल्यू होगी हमारी आर्क अपॉन रेडियस। ठीक है, ठीक है। आर्क जो वैल्यू है, देखिए यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस तो ये है, तो आर्क का कितना है हमारा? आर्क हमारा three into ten to the power eleven और रेडियस हमारा दिया गया है यहाँ पास में। तो रेडियस में कौन सा लें, पार्सेक लें कि क्या लें? तो हम इसको सिंपल फॉर्म में लेंगे, मीटर के फॉर्म में, क्योंकि ये वाली वैल्यू भी हमारे पास में मीटर के फॉर्म में ही है। तो इसको भी सिंपल फॉर्म में लेंगे तो कितना आएगा, 4.29 into nine point four six into ten to the power fifteen metre. इस फॉर्म में हम इसको ले लेंगे। ठीक है, ठीक है। इसमें से ये मीटर मीटर कैंसिल हो जाएगा और ये रेडियन के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। अब जब इसको मैं सॉल्व करूंगा तो मेरी जो वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी, टेन टेन को अलग कर देना, मैं हर बार आपको बताता हूँ। तो जनरली इसको सॉल्व करने का तरीका है कि आप खाली इसी वैल्यू को सॉल्व करिए। इस वैल्यू को जब सॉल्व करेंगे तो आएगा zero point seven three nine two one upon ten to the power four metre. Okay है, ठीक है। अब इसमें जो ट्रिकी पार्ट है उसको समझिएगा। ये मीटर हट गया, सॉरी my mistake, metre तो कैंसिल हो गया था। अब इसको क्या करना है, हमको सेकंड में कन्वर्ट करना है हमको। नॉर्मली हम एसआई सिस्टम के हिसाब से चलते हैं और एसआई सिस्टम में नॉर्मल जो टाइम होता है उसे हम सेकंड के फॉर्म में लेके चलते हैं। ठीक है, एंगल को भी एक्चुअल में लोवेस्ट फॉर्म जो हमारा होता है डिग्री होता है, डिग्री के बाद मिनट होगा। ठीक है, ये वाला मिनट हो गया, मिनट हो गया सिंगल डॉट, सिंगल लाइन वाली मिनट हो गई, और फिर डबल जो लाइन होती है वो आपका होता है सेकंड। तो ये आपके ऊपर डिपेंड है, चाहे तो आप इसको इस फॉर्म में भी रोक सकते हैं और चाहे तो आप मिनट में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, ये आपके ऊपर में डिपेंडेंट है। ठीक है, तो मैं इसको कन्वर्ट कर रहा हूँ, देखिए। तो कन्वर्ट करने का तरीका क्या है, zero point zero seven three nine two one upon ten to the power four. ठीक है, और देखिए नॉर्मली आपका जो डिग्री था उसे रेडियन में कन्वर्ट करने के लिए हम अपॉन में सिक्सटी करते थे, और अगर रेडियन है तो उसे डिग्री में कन्वर्ट करने के लिए इंटू सिक्सटी करेंगे पहला, तो ये होगा आपका डिग्री में कन्वर्ट। ठीक है, सॉरी डिग्री तो था ही आपका, रेडियन तो था ही, रेडियन से फिर ये होगा आपका मिनट में, और मिनट से फिर सिक्सटी करेंगे तो ये हो जाएगा सेकंड में, और सेकंड के बाद इसको डिग्री में कन्वर्ट करना है तो वन एट्टी बाई पाई, इतना कैलकुलेशन आपको करना पड़ेगा तब जाके ये वैल्यू आपकी सेकंड में कन्वर्ट होगा। और इसकी जो वैल्यू आती है निकल के, ये नियर अबाउट आती है वन फाइव टू फाइव। सारे कैलकुलेशन मैंने पहले से करके रखे हैं, ठीक है, इसलिए यहाँ पास मैं नहीं कर रहा हूँ, मैं डायरेक्ट वैल्यूज़ को लिख रहा हूँ। आपको पीडीएफ नोट्स में इसके वैल्यूज़ निकाले हुए मिल जाएंगे, ठीक है, जो नोट्स है हमारे। और इसकी वैल्यू आएगी one point five two five five सेकेंड, इतना इसका आंसर आता है। मतलब यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस जो है आपका वो 1.5255 सेकेंड होता है। तो अगर आप अर्थ को देखेंगे कि पूरा चक्कर काट ले तो इस यहाँ से अगर आप कोई पर्सन होगा जो यहाँ से अर्थ को देख रहा होगा तो उसके लिए सिर्फ एक सेकेंड ही हुआ होगा, मतलब एक सेकेंड में सिर्फ अर्थ इतना बड़ा चक्कर काट लिया। इसको आप इस तरीके से देख सकते हैं स्टार को, ठीक है। ठीक है, चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। I hope आपको ये क्वेश्चन थोड़ा बहुत समझ में आया होगा। ऐसा हो भी सकता है कि कंप्लीटली समझ में ना आए, और अगर मन में ऐसा कोई डाउट आ रहा है, ठीक है, तो आप जरूर कमेंट सेक्शन में पूछिएगा। देखिए क्या है, ये थोड़ा सा आपका टॉपिक से कुछ चीज़ें हट भी गई है, बहुत सारी चीज़ें इसमें नया आ गया, जैसे डायमीटर होता है ये वाला, तो वो टू एस्ट्रोनॉमिकल unit होता है। बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो बुक में नहीं दी गई रहती हैं, और ncert क्या करता है, पूरी कोशिश करता है कि उसे क्वेश्चन के थ्रू कवर करने के लिए, ठीक है। तो ऐसा हो भी जाता है, तो जब एग्जाम में आता है तो हम सोचते हैं अरे ये तो सिलेबस का था ही नहीं, और फिर भी इसको आपको एग्जाम में दे दिया। तो जब भी आप पढ़ें तो जरूर क्वेश्चंस को भी देख ले। तो क्या होता है कभी कभार कि क्वेश्चंस को ही थ्योरी के फॉर्म में कन्वर्ट करके दे देता है, ऐसा भी हो जाता है कभी कभार, कोई भरोसा नहीं है ncert वालों का, ठीक है। तो इस चीज़ को भी आपको थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन बहुत सिंपल सा है वैसे तो। क्वेश्चन में लिखा गया है 2.21 का precisely measurement of physical quantity are a need of science. मतलब प्रिसाइजली हम हर चीज़ को मेजर करने की कोशिश करते हैं, और ये एक्चुअल में साइंस जो हमारा है उसमें हमको इसकी ज़रूरत पड़ती है, या फिर बोले physics में भी हमको इसकी ज़रूरत पड़ती है। जो हम चाहते हैं कि हर कैलकुलेशन बहुत ही प्रिसाइजली कैलकुलेटेड हो, ठीक है। तो for example to ascertain the speed of an aircraft one must have an accurate method to find it position और closely separated instant of time. Aircraft चल रहा है तो हमें पोजीशन उसकी मालूम होनी चाहिए कि वो किस पोजीशन पे कहाँ से उड़ रहा है, जो कि रेडार सिस्टम में दिखाई भी देता है। जनरली जहाँ से फ्लाइट उड़ती है तो उनके रेडार सिस्टम में दिखाई देता है कि कौन सा प्लेन किस पोजीशन पे है और कहाँ उड़ रहा है। बहुत ही ज़रूरी चीज़ है ये। This was the actual motion behind the discovery of radar in the world war two, और ये बहुत ही एक अच्छा इन्वेंशन था जो कि वर्ल्ड वार टू में बहुत ज़्यादा काम आता था। Think of different examples in modern science where precise measurement of length, time, mass. तो ऐसी बहुत सारी जगहें हैं जहाँ पास में इनका यूज होता है। Wherever you can give a quantity idea for the precise needed. तो पूछ रहा है कि बताइए कि हमें कहाँ कहाँ प्रिसाइजली मेथड का यूज और भी हम किस जगहों में कर सकते हैं। जैसे इन्होंने एक एग्जाम्पल दिया है, तो वैसे ही हमसे भी पूछ रहा है कि ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हम कितना ब्रॉडली सोच सकते हैं। तो मान लीजिए कि एक एग्जाम्पल आपको मैं बताता हूँ कि समझ लीजिए कि आ, कुछ भी ले सकते हैं, समझ लीजिए कि एयर पार्टिकल्स ले सकते हैं। तो हमारा एयर एक रूम है, इस रूम में अगर आप एयर पार्टिकल्स एक यहाँ है तो यहाँ है और यहाँ है, तो हम एक एयर पार्टिकल को दूसरे एयर पार्टिकल से कैसे फाइंड आउट करें कि इन दोनों का बीच का डिस्टेंस कितना है। तो हमारे पास में एक इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप करके एक डिवाइस होता है जिससे हम आराम से फाइंड आउट कर सकते हैं। कुछ नहीं है, आपको एक जार लेना है, एक समझ लीजिए, या फिर नॉर्मली आप किसी एक प्लेट में भी अगर खाली इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से देखेंगे तो वहाँ एयर पार्टिकल्स तो होंगे ही होंगे, तो हम इजिली इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से देख सकते हैं कि उसका इलेक्ट्रॉन माइक्रो मतलब एक पार्टिकल दूसरे मॉलिक्यूल से कितना दूरी पे है। इस तरीके से हम इसको देख सकते हैं। फिर उसका समझ लीजिए कि आजकल कोविड नाइन्टीन का चल रहा है काफ़ी कुछ, ठीक है, फैला हुआ है, तो जो वायरस है कोविड नाइन्टीन का जो वायरस है उसका स्ट्रक्चर कैसा है, किस टाइप का दिखाई देता है, उसका साइज कितना है, ये सब भी हम इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से देख सकते हैं और बहुत ही बारीकी से उसका फाइंड आउट कर सकते हैं उसके स्ट्रक्चर को, जो कि प्रिसाइज मेथड है और इस टाइप की चीज़ें हम इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से कर सकते हैं। तो मैंने जैसा आपको पहले बताया कि आपकी थिंकिंग के ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि जितना आप ज़्यादा डीप में पढ़े होंगे किन चीज़ों को, ठीक है, किसी भी चीज़ को, उतना ज़्यादा आप इसके बारे में बता सकते हैं कि कहाँ कहाँ और जगह में यूज़ हो रहा है। जैसे कि पिक्चरों में भी आपने देखा होगा रेडार सिस्टम सबसे ज़्यादा यूज़ जो होता है वो आपका सबमरीन में होता है। शायद स्पेलिंग गलत भी हो सकती है, सबमरीन, ठीक है। तो सबमरीन में भी क्या होता है, कुछ दिखाई तो देता नहीं है पानी के अंदर में, तो उन लोग भी क्या करते हैं, इस टाइप का रेडार सिस्टम रहता है, सोनार जिसको बोलते हैं, और वेव्स छोड़ते हैं उन्होंने, और टकरा के जहाँ से वापस आता है तो हमें पता चलता है कि इस जगह में कोई ऑब्जेक्ट है कि नहीं है, या यहाँ कोई ऑब्जेक्ट है कि नहीं है। और ये जो वेव्स छोड़ते हैं सोनार की जो बोलते हैं, इसको हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक्स वेव बोलते हैं, जो सोनार वेव्स बोलते हैं हम लोग, ठीक है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव छोड़ा जाता है और इससे हम किसी भी जगह का पोजीशन को फाइंड आउट कर सकते हैं। जैसे कि प्लेन वाला जो किस सामने बताया, ये भी इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स ही रहते हैं जो हमको पोजीशन बताते हैं किसी भी जगह का। तो इस टाइप से आप काफ़ी सारी चीज़ें सोच सकते हैं। और आपके मन में भी ऐसा कोई चीज़ है जहाँ पास में जो प्रिसाइजली काफ़ी क्वांटिटीज जो यूज़ किया जाता है कोई भी टेक्नोलॉजी को, तो आप कमेंट सेक्शन के थ्रू जरूर बता सकते हैं, ठीक है। ये एक आपका बस मेरा व्यू था, आपके व्यूज़ को भी जानने की, आप भी अपने व्यूज़ को मतलब बता सकते हैं कमेंट के थ्रू कि किस टाइप से हम प्रिसाइजली मेजर करना है किसी भी चीज़ को, ठीक है। तो जरूर कमेंट सेक्शन में आप बताइएगा। ओके, चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये थ्योरेटिकल पार्ट था, तो आपके थिंकिंग के ऊपर डिपेंड करता है कि आप इस क्वेश्चन को कितना अच्छे से लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन। ओके स्टूडेंट्स, तो क्वेश्चन देख के काफ़ी बड़ा लग रहा है और हकीकत में ये क्वेश्चन काफ़ी बड़ा है, तो थोड़ा समय लगेगा इस क्वेश्चन को कंप्लीट करने में। क्या क्या पूछा है देखिए, just a just as precise measurement are necessary in science, It is equally important to be able to make rough estimate of quantities using rudimentary ideas and common observations. तो हमें अपने आइडिया और ऑब्जर्वेशंस को समझते हुए इन चीज़ों को कुछ निकालना है, और वो क्या चीज़ें हैं उनको समझिए। पहला है total mass of rain bearing cloud over India during the monsoon. मतलब हमारे मानसून के टाइम पे अगर ऊपर में बादल हैं तो वो बादल कितना पानी रखे हुए हैं, इसका एक फाइंड आउट करके बताइए। एक रफली पूछ रहा है आपसे कि आप फाइंड आउट करके बताइए। फिर बोल रहा है the mass of an elephant, तो आपको एलिफेंट का मास बताना है, तो कैसे फाइंड आउट करेंगे? हमारे पास में तो कोई मशीन फिलहाल में अगर आपके आजू बाजू में नहीं है तो आप कैसे फाइंड आउट करेंगे, कैसे अपना दिमाग लगाएंगे? जैसे wind speed during a storm, अगर हमको विंड स्पीड पता करना है कि कितना है तो हम कैसे फाइंड आउट करें। फिर the number of strand of hair on your head, आपके बताओ कि आपके हेड में कितने बाल है, कैसे फाइंड आउट करें। फिर number of air molecules in your classroom, तो आपके क्लासरूम में कितने एयर मॉलिक्यूल्स हैं उसके फाइंड आउट करना, जो नॉर्मली पॉसिबल इतना नहीं है, पर बट हमारे पास में आप इतने सारे फॉर्मूलेज आ चुके हैं कि हम उन तरीकों से तो जरूर फाइंड आउट कर सकते हैं। और यही चीज़ हमको, ये टोटल पांच चीज़ हमको निकाल के देखनी है। देखिए किस टाइप से निकाला जाता है इसको। तो सबसे पहला क्वेश्चन है the total mass of the rain bearing, ठीक है, मतलब कि आपका पानी की बात हो रही है, सिंपल सी बात है यहाँ पास में। तो एक एवरेज डाटा निकाला गया है कि हमारा जो पानी है वो कितना गिर रहा है। तो जो पानी का जो गिरने का स्तर होता है वो हमें पता करते हैं कि जो सरफेस है, सरफेस से ऊपर में ये कितना, मतलब बोलते नहीं कि एक सेंटीमीटर का पानी गिरा है, दो सेंटीमीटर का पानी गिरा है, तो वो कैसे पता करते हैं? जब किसी एक एरिया को ले लेते हैं और उसके सरफेस से पानी के डिस्टेंस को देखते हैं कि कितना पानी भरा हुआ है, और उसके बेसिस पे पता किया जाता है कि इतना पानी गिरा है। तो एक एवरेज अगर ओवरऑल इंडिया का निकाला जाए तो बोला जाता है कि हंड्रेड सेंटीमीटर तक का पानी गिरा, गिरता है हमारे इंडिया में एक एवरेज मानसून में, मानसून के टाइम पे ना, ऐसे कभी भी नहीं, एक मानसून के टाइम पे इतना पानी गिरता है नॉर्मली देखा जाए तो। और इंडिया का जो क्षेत्रफल है जिसको हम टोटल सरफेस बोलते हैं, सरफेस एरिया, तो वो कितना है आप गूगल में करेंगे तो आपको मिल जाएगा अराउंड 3.287, क्योंकि अब physics का चीज़ तो है नहीं ये क्षेत्रफल वाला, जिसको हम लोग एरिया बोलते हैं, सॉरी बाय वाला हिंदी यूज हो रहा है हल्का हल्का, तो ये किलोमीटर पर स्क्वायर के हिसाब से रहता है इतना। नॉर्मली इसको 3.3 ले लेते हैं हम लोग कैलकुलेशन को थोड़ा सा इजी करने के लिए, और किलोमीटर को मीटर में कर लेते हैं because of the SI unit. तो ये 3.3 point three into ten to the power six और ये होगा टेन टू the power three का मीटर का स्क्वायर।
ओके है, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, थ्री का टू सिक्स हो जाएगा और सिक्स सिक्स ट्वेल्व हो जाएगा। तो ये आएगा three point three into ten to the power twelve metre square. बहुत सिंपल सा था, ठीक है। वॉल्यूम ऑफ रेन वाटर, अब देखिए हमको क्या चाहिए, हमको चाहिए मास। मास के लिए निकालने का फॉर्मूला होता है डेंसिटी इंटू वॉल्यूम, और पानी का डेंसिटी हमको मालूम है ten to the power three K G per metre cube होता है, और हमको चाहिए वॉल्यूम। सरफेस एरिया निकल चुका है, हाइट हमको मालूम है, वॉल्यूम हम निकाल सकते हैं। वॉल्यूम होता है एरिया इंटू एच। एरिया हमको मालूम है three point three into ten to the power twelve, और हाइट लेंगे हम लोग कितना, वन मीटर, हंड्रेड सेंटीमीटर को जिसको हमको बोलते हैं वन मीटर, ठीक है। वॉल्यूम निकल गया हमारे पास में। अगर हमारे पास में वॉल्यूम निकल चुका है तो मैंने आपको अभी बताया कि मास इक्वल टू होता है डेंसिटी इंटू वॉल्यूम। डेंसिटी होता है ten to power three K G per metre cube, ठीक है, और वॉल्यूम हमारा three point three into ten to the power twelve. Multiply करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा three point three into ten to the power fifteen K G. मास है तो के जी के फॉर्म में आने वाला है। और इतना पानी आपका मॉनसून के टाइम पे जो क्लाउड्स हैं इतना पानी को अपने अंदर में रखे रहते हैं। देखिए बहुत ही सिंपल सा है, अगर आप ऐसे रफली बोलेंगे तो आप फाइंड आउट नहीं कर सकते, पर मैथमेटिकल कैलकुलेशन से आप बहुत सी चीज़ों को फाइंड आउट कर सकते हैं, और हमने एक अभी कैलकुलेट करके भी देखा, ठीक है। अभी नॉर्मल अगर कोई बंदा नहीं जानता है, कोई पर्सन है जो नहीं जानता है चीज़ों को अच्छे से, कि वो physics अच्छे से नहीं पढ़ा है, तो वो बता नहीं पाएगा, पर आप physics पढ़े हैं तो आप आसानी से निकाल सकते हैं चीज़ों को, ठीक है, ठीक है। सेकंड बोल रहा है the mass of an elephant, ये भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसको भी देखिए। तो सेकंड बोल रहा है एलिफेंट का मास निकालना है, इसको भी बहुत ही ट्रिकी तरीके से निकालते हैं। क्या करेंगे हम लोग, एक बोट लेते हैं मान लीजिए, ठीक है, और इसको पानी में ऐसे रख देते हैं और बाद में इसका, अ, हाइट निकाल लेते हैं। मान लीजिए कि इसका एक्स वन हाइट है, मतलब यहाँ तक का जो पोजीशन है वो एक्स वन तक है, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस, ठीक है। उसके बाद क्या किए हमने, एलिफेंट को लाया और बोला कि इस बोट के ऊपर में खड़ा कर दिया, जिससे इसकी वेट के कारण ये नाव थोड़ी दबी होगी, दबने के कारण ये नाव कुछ इतना पहुंच गया होगा, तो यहाँ से यहाँ तक में हाइट में चेंज आया, इसको मान लो एक्स टू, ओके है, ठीक है। अब क्या कि ये एच मालूम है हमको, वॉल्यूम का फॉर्मूला होता है ए इंटू एच, यही होता है। एच हमने इसके चेंज से निकाल लिया, एरिया हमको पहले से मालूम होगा कि ये बोट का एरिया कितना है आपका, ठीक है, और डेंसिटी तो हमको पानी की पहले से ही मालूम है, तो डेंसिटी को लिखेंगे, डेंसिटी इंटू वॉल्यूम लिख लेते हैं, सिंपल सिंपल। डेंसिटी होता है टेन टू पावर थ्री, और वॉल्यूम आप कितना भी निकालिए, अगर इस जितना भी एरिया होगा तो चार पाँच मीटर से ज़्यादा का एरिया इसको नहीं होगा एलिफेंट के हिसाब से, अगर इस नाव का निकाला जाए तो उसकी वैल्यू टेन के पावर थाउजेंड, मतलब ये थाउजेंड टाइम्स के हिसाब से काफी छोटी होगी, तो जो मास है वो टेन टू पावर थ्री के फॉर्म में आने वाला है। एक तो एक चीज तो क्लियर हो गया यहाँ पास में, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग एलिफेंट का भी मास निकाल सकते हैं, ठीक है। अगर आपको नाव का एरिया मालूम है तो आप वैल्यू पुट करिए, आपको आंसर भी आ जाएगा, ठीक है। प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी आप बहुत सारी चीज को एक पत्थर ले लीजिए और उसको नाव में डुबा के देखिए और उस तरीके से आप इसको फाइंड आउट भी कर सकते हैं। किसी एक नॉर्मल ग्लास ले लीजिएगा, ठीक है, ग्लास अपना कांच का ग्लास लीजिएगा, उसमें पानी डालिएगा और एक पत्थर लेके नाव में रखिएगा और चेक करिएगा उसके मेजरमेंट को कि कितना वो डूबा, और पानी का डेंसिटी आपको मालूम है, आप बता सकते हैं कि वो पत्थर कितना मास है। और बाद में उसको वेइंग मशीन में जरूर ट्राई करिएगा कि उसका मास उतना का उतना आ रहा है कि नहीं आ रहा है, मुझे जरूर बताइएगा कमेंट के थ्रू, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। सी, सी बोलता है इसमें the wind speed during a storm. ये तो और भी इजी है। अभी देखिए क्या करना है हमको, एक बलून ले लीजिए या कोई भी चीज ले लीजिए और बलून के बाद में बलून ही लीजिए, ऊपर में तैर रहा है, उसके बाद यहाँ से पकड़ के रखिए और इसकी हाइट है एच, ठीक है। उसके बाद जब यहाँ से हवा चलना चालू हुआ तो ये इसको इधर धकेलेगा तो ये आपका बलून पहुंच जाएगा यहाँ, और यहाँ से ये धागा थोड़ा सा खिंचा भी सकता है, ठीक है। तो यहाँ से इसने इतना डिस्टेंस कवर कर लिया होगा। यहाँ से जब ये यहाँ गया तो इसका टाइम हमको मालूम है, मान लीजिए कि टी समय में यहाँ से यहाँ ये चला गया, ठीक है। अब ये यहाँ से यहाँ गया तो इसका डिस्टेंस तो हमको नहीं मालूम है। नॉर्मली हम क्या करेंगे, हमको इसका हाइट मालूम है पर एच, और यहाँ से यहाँ जब गया तो इसका एंगल मालूम है थीटा। तो हमारे पास में फॉर्मूला है टेन थीटा इक्वल टू, ये है परपेंडिकुलर और ये है बेस, तो ये होगा एक्स अपॉन एच। तो एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, टेन थीटा डॉट एच आएगा। एक्स की वैल्यू निकल गई। अब सिंपल सा है, हमको क्या लगाना है, स्पीड का फॉर्मूला लगाना है। स्पीड का फॉर्मूला निकलेगा डिस्टेंस अपॉन टाइम। डिस्टेंस निकला है हमारा एच डॉट टेन थीटा और टाइम निकला है टी। एकदम सिंपल तरीके से निकल गया, देखिए कितना सिंपल तरीके से निकला है। बाकी वैल्यूज को आपको हाइट तो मालूम ही है, क्योंकि जब आप बलून छोड़े होंगे तो आपको मालूम होगा ना कि रस्सी कितनी लंबी है, आपको चढ़ के नापना नहीं है ये, ठीक है। तो आपने जितना रस्सी लंबा लिया होगा उतना ही ऊपर ही गया होगा, ठीक है। तो बहुत लोग सोच रहे होंगे कि ये एक्स भी तो हम फाइंड आउट कर सकते हैं, तो उतना तकलीफ झेलने की जरूरत नहीं है, आप कॉमन तरीके से इसको निकाल सकते हैं। और एंगल कैसे निकालेंगे, यहाँ से यहाँ जब मुड़ा होगा तो आप पहले देख लीजिए कि कितना स्ट्रेट में है, और जब मुड़ा होगा तो मुड़ने के बाद आप देख लीजिए एक स्केल लगा के कि कितना मुड़ा है ये, ओके है, ठीक है। बाकी वैल्यूज को आप पुट करें, आपको आंसर निकल आएगा। इसी तरीके चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ इसी में, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन है number of strand of hair on your head, मतलब सर में कितने बाल हैं पता करिए। इसको कैसे पता करें भाई, तो इसको पता करने का सिंपल सा तरीका है, हम क्या करेंगे कि हम एक सेंटीमीटर क्यूब ले लेंगे हमारे सर के कोई भी हिस्से में जहां पर उसमें बाल हमारे हैं, ठीक है, और उसके हेयर को तो हम कैलकुलेट कर सकते हैं, पूरे सिर के बाल को तो नहीं गिन सकते, पर एक सेंटीमीटर क्यूब के तो एरिया को जरूर हम बाल गिन सकते हैं और उसके बालों को हमको गिन लेना है, ठीक है, ठीक है। अब number of strand in one centimetre cube अगर निकाल सकते हैं हम लोग, तो जितना भी हमारा हेयर निकला होगा उसके बाद में अगर हम एरिया ऑफ our head निकाल लें कि हेड में जिस जगह में भी हमारे बाल है पूरे के एरिया अगर निकाल लें और उसे वन सेंटीमीटर क्यूब में जितने भी नंबर ऑफ हेयर्स हमें पाए गए, नंबर ऑफ हेयर, उसको अगर उसके एरिया से मल्टीप्लाई कर दिया जाए, ठीक है, क्योंकि वन सेंटीमीटर क्यूब के तो एरिया का, अ, नंबर ऑफ हेयर को तो हम गिन सकते हैं, उसको एरिया से मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो हम फाइंड आउट कर सकते हैं कि number of hair in a head कितना निकल के आएगा। इसी तरीके से चीज़ों को निकाला भी जाता है। अभी मान लीजिए कि आपने कुछ एक मुट्ठी रेत ले लिया और किसी ने पूछ दिया कि बताइए कि एक जो रेत है, इतना छोटा सा जो कंकड़ है, वो कितने सारे कंकड़ आपने पकड़ के रखे एक मुट्ठी में। तो किसी ने सवाल पूछ दिया तो नॉर्मली तो आप बता नहीं पाओगे कि कितना है, पर आप अगर आप physics पढ़े हो और आपको कुछ कैलकुलेशंस मालूम है तो आप क्या करोगे, आप एक गिलास लोगे और उस गिलास में इस रेत को डाल दोगे जो भी आपने मुट्ठी पे रखा था। इस गिलास को जैसे ही मुट्ठी पे डालोगे तो इतना मान लीजिए कि यहाँ तक ये फिल हो गया होगा, ठीक है। हमको मालूम है कि ये गिलास एक वॉल्यूम का शेप ले, अ, सिलेंडर का शेप ले रहा है और इसकी हाइट हम फाइंड आउट कर सकते हैं बाय द मेजरिंग टूल से, ठीक है। और इसकी वॉल्यूम भी हम निकाल सकते हैं, मान लीजिए कि नहीं निकाल सकते हैं, निकाल सकते हैं बिल्कुल। और कैसे निकाल सकते हैं, इसका वॉल्यूम अगर हम निकाल सकते हैं, ठीक है, और हमको इसका मास भी मालूम है तो हम डेंसिटी भी निकाल सकते हैं, घनत्व जिसको हम बोलते हैं ये। तो फिर आप ऐसा कर सकते हैं, बहुत ही सिंपल सा चीज़ है, इसके वॉल्यूम को निकाल सकते हैं। तो हमारे पास में एक फॉर्मूला है, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स जो हम निकालते हैं, ठीक है, वो मैं आपको आगे जाके बताऊंगा भी, एक अभी क्वेश्चन भी आने वाला है उसके ऊपर में कि given volume divide by molar volume, मतलब कि कितने नंबर ऑफ मोल्स जो बोलते हैं हम लोग, उसको निकाला जाता है। तो नॉर्मली इसकी वॉल्यूम को इस तरीके से निकाला जा सकता है और, अ, मास को भी फाइंड आउट किया जा सकता है कि एक पार्टिकल का जो मास है उसे हम कैसे फाइंड आउट करें कि एक पार्टिकल जो है तो पूरे मुट्ठी में नंबर ऑफ रेत गिनना अगर, तो एक पार्टिकल इसका अगर हमको खाली वॉल्यूम मास मिल जाए, है ना, इसका खाली अगर मास मिल जाए तो वॉल्यूम अपॉन मास अगर हम करते हैं, टोटल वॉल्यूम अपॉन मास किया जाए अगर, टोटल वॉल्यूम डिवाइड बाय अगर मास कर देता हूं मैं कि एक मास को अगर टोटल वॉल्यूम से कर दिया तो नंबर ऑफ जो हमारे पार्टिकल्स है, नंबर ऑफ जो हमारे रेत है वो निकाल सकते हैं हम लोग। और वॉल्यूम निकालना इससे इजी है और एक पार्टिकल का मास भी निकालना बहुत ही ईजी है। तो हम गिन सकते हैं कि हमारे मुट्ठी में कितने रेते थे। तो ये हमारे ऊपर है कि हम किस तरीके से कैलकुलेशन को करते हैं, ठीक है, ठीक है। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन है हमारा, जो लास्ट क्वेश्चन भी है, the number of air molecules in your classroom, जो मैं आपको बता रहा था, तो उसको देखिए किस तरीके से निकाला जाता है। ये क्वेश्चन थोड़ा सा ट्रिकी भी है, इसको थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा।
मान लीजिए कि हमारा जो रूम है उसका कुछ वॉल्यूम दिया गया, उसके measurement दिए गए। मान लीजिए कि लेंथ है इतना, विड्थ है इतना और हाइट है 4 मीटर मान लीजिए, ठीक है। तो इसका जो वॉल्यूम आएगा हमारे क्लासरूम का वो आएगा 192 मीटर क्यूब के हिसाब से आ जाता है, ठीक है। अब हमारे पास में एक कैलकुलेशन दिया हुआ है, कैलकुलेशन कि वन मोल, वन मोल जो है वो कितना वॉल्यूम ऑक्यूपाई करके रखता है। 1 मोल ऑफ वॉल्यूम जो है वो कितना वॉल्यूम ऑक्यूपाई करके रखता है, तो इसको आप पहले भी सुने होंगे 22.4 लीटर, और लीटर को मीटर क्यूब में कन्वर्ट करने के लिए 22.4 into ten to power minus three metre cube होता है। तो हमारा 1 मोल निकल जाता है, ये मोलर फॉर्म में है, ठीक है। तो हमारे पास में एक फॉर्मूला भी दिया गया है यहाँ पास में। फॉर्मूला क्या है? फॉर्मूला है नंबर ऑफ एयर पार्टिकल या नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स ले लीजिए, जो भी लेना चाहें, इक्वल टू गिवन वॉल्यूम, आपका गिवन वॉल्यूम कितना दिया गया है, जो कि ये आपका गिवन वॉल्यूम ये है आपका, divide by molar volume, molar volume जो कि ये है, into given volume divide by molar volume into Avogadro number, जो हमारा 1 मोल के अंदर में कितने मॉलिक्यूल्स है वो बताता है, ठीक है। Avogadro number वैल्यूज को पुट करिए और आपका आंसर निकल के आ जाएगा। तो गिवन वॉल्यूम है 192, ठीक है, मोलर वॉल्यूम है 22.4 into ten to power minus three और Avogadro number है 6.023 into ten to the power 23। अगर इन वैल्यूज को आप कैलकुलेट करेंगे तो आपकी वैल्यू आएगी नियर अबाउट 516 into ten to the power 26 molecules. इतने मॉलिक्यूल्स सिर्फ आपके रूम में इतने। तो आप इसको वैल्यूज को भी नहीं लिखेंगे तब भी आपकी values near about ten to the power इसके फॉर्म में है। ओके है, सिंपल सा था एकदम। और इसको टेन टू पावर सिक्स है तो चाहे तो आप इसको क्या करेंगे कि दो पॉइंट इसमें यहाँ लगा के इसकी दो जीरोस भी ले लीजिए तो 5 के पॉइंट में आ जाएगा, टेन टू पावर एट के फॉर्म में आ जाएगा, ठीक है। और इसको अगर एक पॉइंट यहाँ लगा दे तो half into something ten to power twenty nine के फॉर्म में भी आ जाएगा। तो ये आपके ऊपर डिपेंड है कि आप इसको किस फॉर्म में लिखना चाहते हैं। मैं इसको यहीं पास में छोड़ता हूँ और चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, ठीक है, क्योंकि अब हमारा ये वाला क्वेश्चन भी कंप्लीट हो चुका है। टोटल हमारे इसमें 5 क्वेश्चंस थे और हमने इसको करके भी देखा, ठीक है। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ओके, तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है the sun is a hot plasma ionizing matter with its inner core at a temperature exceeded ten to the power 7 Kelvin and its outer surface at a surf temperature of about 600 Kelvin.
ठीक है, 6000 kelvin. At this high temperature no substance remain in a solid और लिक्विड फेस, ठीक है, कोई भी चीज हमारा सॉलिड और लिक्विड के फेस में नहीं हो सकता है। At what range would you expect the mass density of the sun to be, और पूछ रहा है कि हमारा जो सन है उसकी जो डेंसिटी है वो कितनी होगी। तो in this the range of the density of the solid and the liquid और the gas, और वो डेंसिटी लिक्विड, सॉलिड या गैस के किस रेंज के आसपास में रहता है, ठीक है। Check if your guess is correct from the following data, और हमसे पूछ रहा है कैलकुलेशन करने के लिए, तो जिसमें हमको कुछ वैल्यूज दे दिया है, जैसे सन ऑफ द मास का, अ, सन का मास दे दिया है two point zero into power thirty K G, फिर रेडियस दे दिया है हमारे सन का three into ten to power eight metre के आसपास, और हमको निकालने के लिए बोल रहा है इसकी डेंसिटी। डेंसिटी का फॉर्मूला होता है हमारा, क्या होता है डेंसिटी का फॉर्मूला? मास अपॉन वॉल्यूम, यही होता है, मास अपॉन वॉल्यूम। मास हमको दे दिया, वॉल्यूम हमको पूछ रहा है, रेडियस दे दिया है। सन को अगर हम गोल मान लें तो वॉल्यूम निकालना क्या बड़ी बात है, तो वॉल्यूम कितना होगा, four by three pi R cube. Radius हमको मालूम है इतना दिया गया है, चलिए निकाल लेते हैं कितना होता है। तो होगा four by three into pi, मतलब कि थ्री पॉइंट वन फोर ले लेते हैं, जो भी आपका मानो ट्वेंटी बाई सेवन भी ले सकते हैं, seven into ten to the power eight का क्यूब। वैल्यू निकल के आएगा one point four three seven into ten to the power twenty seven metre cube, ठीक है। पुट कर दीजिए यहाँ पास में, तो मास का वैल्यू आएगा zero, uh, two into two point zero into ten to power thirty, और वॉल्यूम का वैल्यू आएगा one point four three seven into ten to the power twenty seven. और जब आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो आपकी वैल्यू निकल के आएगी one point four into ten to the power three K G, ठीक है, पर मीटर क्यूब। और ये जो डेंसिटी है, मेन चीज था कि इसको आपको अपने वे में बताना भी है, तो ये तो डेंसिटी हमने निकाल के बता भी दिया। और खास बात यह है कि इसकी जो डेंसिटी है वो सॉलिड, कोई भी सब्सटेंस के सॉलिड और लिक्विड के आसपास थी, ना कि गैस के, क्योंकि गैस का जो डेंसिटी होता है वो काफ़ी कम हो जाता है क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा जगह ले लेता है, और इसकी डेंसिटी काफ़ी ज़्यादा हाई थी जो कि सॉलिड और लिक्विड के आसपास थी। अगर आपको मालूम होगा तो आपको ये बात मालूम होगा कि वाटर की डेंसिटी कितनी रहती है, one point into, uh, ten to power three K G per metre cube के आसपास आपकी वाटर की रहती है, और इसकी डेंसिटी भी उसी के आसपास आ रही है। तो ये लिक्विड और सॉलिड के आसपास में ही आ रहा है, ना कि गैस के फॉर्म में आ रहा है। पर इसमें ऊपर में बोला था इसने कि इतना हाई टेम्परेचर पे कोई भी चीज़ सॉलिड और लिक्विड के फेस में नहीं रह सकता। तो रीज़न क्या है कि मतलब इतना ज़्यादा डेंसिटी होने की रीज़न क्या है? तो रीज़न बहुत सिंपल सा है कि इतनी ज-, ज़्यादा इसका मास है तो इसके कारण इसका जो ग्रेविटेशनल फोर्स है, ग्रेविटेशनल फोर्स है वो इतना ज़्यादा है कि कोई भी चीज़ को ये दूर जाने नहीं देता है, और दूर जाने नहीं देता है तो वो उसको अपने अंदर अट्रैक्शन करके रखता है। अब अट्रैक्शन करके रखेगा तो उसके कारण इनकी डेंसिटी क्या हो जाती है, बहुत ही ज़्यादा हाई हो जाता है। सिंपल सा यही रीज़न था, और ज़्यादा इसमें कोई रीज़न नहीं था। ठीक है, ठीक है, तो चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ओके, और ये 2.24 हमारा क्वेश्चन और ये लास्ट क्वेश्चन भी है इस चैप्टर का। एडिशनल एक्सरसाइजेस मैं नहीं करवाऊंगा फिलहाल में, वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से नहीं आते हैं। ठीक है, तो उसको हम लोग बाद में देखेंगे जैसे ही कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। फिलहाल में हम लोग एडिशनल क्वेश्चन को अभी स्किप करके रख रहे हैं। तो देखिए क्वेश्चन क्या बोलता है ये वाला, When the Jupiter planet is at a distance of 824.7 miles million kilometer from the Earth, Earth से इतना दूर है, its angular diameter is 35.72 और डबल दे दिया है यहाँ पास में, देखिए लकीर, इसको बोलते हैं second of arc. Calculate the diameter of Jupiter. पूछ रहा है डायमीटर कितना होता है जुपिटर का। फॉर्मूला बहुत सिंपल सा है। तो अगर ये हमारा अर्थ है और ये हमारा जुपिटर है, ठीक है, तो हमको ये जुपिटर है हमारा, तो यहाँ से इसका डिस्टेंस पूछ रहा है। अब इसमें क्या क्या चीज़ गिवन दे दिया है, तो calculate the diameter of the, मतलब ये पूछ रहा है हमको डिस्टेंस, हमको ये दे दिया, देखिए ये वाला 824 वाला 0.7 माइल्स मिलियन किलोमीटर पर है, मिलियन मतलब टेन टू पावर सिक्स के फॉर्म में, और हमको ये एंगल भी दे दिया है 35.72। तो हमको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले थीटा को हमको क्या करना पड़ेगा, रेडियन में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो रेडियन में कन्वर्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, 35.72 डिवाइड बाई एक बार मिनट और दूसरी बार 60 करेंगे तो डिग्री, और उसके बाद रेडियन में कन्वर्ट करने के लिए one pi by one eighty. Okay है, ठीक है। और हमारे पास में क्या निकालना है, हमको आर्क निकालना है। तो थीटा की वैल्यू होती है आर्क अपॉन रेडियस, तो आर्क का वैल्यू क्या आएगा यहाँ पास में, थीटा इंटू रेडियस। ओके है, तो थीटा की वैल्यू कितनी है हमारी, थीटा की वैल्यू है 35.72 अपॉन 60 इंटू 60, और रेडियस हमारा दे दिया गया है 824.7 into ten to the power six into kilometre है। ठीक है, तो ये आएगा किलोमीटर। अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपकी वैल्यू नियर अबाउट आएगी 1.428 into ten to the power five kilometre. तो इस तरीके से हम जुपिटर का डायामीटर निकाल सकते हैं बिना वहां गए, यूजिंग द parallax method बोलते हैं हम लोग। और हमारे पास में इतना छोटा सा फॉर्मूले से हम इतनी बड़ी चीज निकाल सकें, तो physics बहुत कुछ करके हमको दिखा देता है। ठीक है, तो इसी तरीके से हमारा ये चैप्टर भी खत्म होता है, numerical पार्ट्स भी सारे के सारे खत्म हो जाते हैं। I hope आपको ये सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। फिर भी कोई प्रॉब्लम या ऐसा दिमाग में कोई डाउट होगा तो कमेंट सेक्शन में आप जरूर पूछ लीजिएगा विदाउट एनी हेजिटेशन।
ठीक है, ठीक है, तो फिर इस वीडियो को यहीं क्लोज करते हैं। आ, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, जिससे ये वीडियो ज़्यादा लोग तक पहुंच पाए। मिलते हैं, आ, ठीक है, फिर इस वीडियो को यहीं क्लोज करते हैं। Thank you for joining this video. आपका दिन शुभ रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।